जो है नीचे वाली क्लास में भी जो है वो लाइव देख रहे हैं, उससे नीचे वाली ग्राउंड फ्लोर की क्लास में भी लाइव देख रहे हैं, और बेसमेंट में भी जो है बेसमेंट लगभग आधा भर चुका है और अभी भी लोगों का रेला जो है वो आ रहा है लगातार। ऐसे जैसे कोई कहीं से दूसरी फिल्म हॉल का शो छूटता है और जिस तरह से भीड़ आ रही है तो उस वजह से जो है इतने सारे लोग आ रहे हैं। तो इसी तरह से लोग चूंकि भारत में थोड़े लेट लतीफ़ होते हैं, वो आराम से आते हैं। सवा दस का समय दो तो साढ़े दस, पौने ग्यारह बजे तक या ग्यारह बजे तक लोग जो है वो आते हैं। तो हर बार हम सेमिनार को इसी तरह से थोड़ा लेट शुरू करते हैं क्योंकि लोगों की उम्मीदों पे हम खरे उतरते हैं। लोगों को लगता है कि इंडिया में सारे काम आराम से होते हैं, तो इसलिए स्प्रिंग बोर्ड में भी काम आराम से ही होता होगा। इसलिए हम हर बार पौने ग्यारह बजे, साढ़े दस बजे या पौने ग्यारह बजे जो है वो सेमिनार शुरू करते हैं। लेकिन आज पहली बार जो है वो सवा दस बजे से ही सही समय पे सेमिनार जो है वो शुरू किया है। दो तीन मिनट ऊपर गए हैं वो भी। तो आज हर बार क्यों लेट शुरू करते हैं? इसलिए लेट शुरू करते हैं क्योंकि जो बाद में आते हैं थोड़े लेट लतीफ आते हैं, और अगर पहले सेमिनार शुरू कर दें और वो थोड़ी सी बातों से वंचित रह जाते हैं तो उनको जीवन भर अफसोस रहता है कि पता नहीं कौन सा वो गुरु मंत्र रहा होगा जो पहले उन्होंने बताया होगा। हालांकि जिसने पहले से सेमिनार शुरू ज्वाइन कर रखा होता है वो कह देता है ऐसा कुछ ही नहीं था, ठीक है, हम पहले आके बैठे पर ऐसा कुछ ही नहीं था, तो अफसोस मत कर। वो कितना ही कहे लेकिन उन लोगों को बहुत अफसोस रहता है कि क्या पता हम सही समय पे गए होते तो कोई गुरु मंत्र जो है वो जो मिलना था वो उस दिन अगर मिल जाता। तो इस तरह से किसी को भी अफसोस न रहे इसलिए हम लेट शुरू करते थे। लेकिन आज हमने देखा कि इतने सारे लोग जब पहले से आके बैठ गए हैं तो हमें इनके हितों का ज्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि ये वो लोग हैं जो ज्यादा जिज्ञासु हैं, समय के पाबंद हैं और जो अपने समय के एक एक पल का बहुत महत्व रखते हैं, मा, मानते हैं। तो इन लोगों के हितों को पूरा ध्यान में रखा जाना चाहिए और जो लेट लतीफ आते हैं उनके हितों के बारे में ज़्यादा चिंता नहीं करनी है। और हमें अभी भी पता है कि पौने ग्यारह बजे तक जो है स्थितियां ये होगी कि शायद जो है नीचे वाले क्लासरूम में भी बैठने की जगह नहीं होगी और आप जब छूटोगे तो जितने स्टूडेंट यहाँ अंदर होंगे उतने के उतने स्टूडेंट बाहर होंगे। और ये वजह भी है, ये जून, <clears throat> जुलाई और अगस्त, ये तीन महीने जो है वो पीक सीजन होता है, क्योंकि अभी आ, सारे एकेडमिक्स के एग्जाम ट्वेल्थ पास, ट्वेल्थ के रिजल्ट आ चुके हैं, ट्वेल्थ के एग्जाम जो है वो हो चुके हैं, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल के जो एग्जाम्स चल रहे थे वो भी खत्म हो गए हैं। तो एकेडमिक्स से सभी लोग फ्री हो गए हैं, जैसे कि आप लोग फ्री हो गए हैं, और अब आप जो है वो नई पारी खेलने के लिए, एक नया चैलेंज, नई चुनौती लेने के लिए आप लोग जो है वो तैयार हैं। इस वजह से ये जो समय है ये ऐसा ही रहता है, पीक टाइम ही रहता है। और केवल यही सेमिनार नहीं है कि इस तरह से ये चारों हॉल जो है वो खचाखच भरे हुए हैं, प्लस लोग बाहर भी खड़े होंगे। आ,।
केवल यही नहीं है, बैचेस की भी स्थिति यही होती है कि आप हमारा पिछला जो है शेड्यूल देखेंगे अगर पिछले साल का, तो जून, जुलाई और अगस्त ये तीन महीने ऐसे थे जब हमें बैक टू बैक बैच जो है वो शुरू करने पड़ते थे। जिस तरह से लोग जो है, आप लोगों में से कई सीधे लोग जो होते थे वो सेमिनार में आके बैठते थे, सेमिनार सुनते थे और फिर वो तय करते थे कि बाद में जाके रजिस्ट्रेशन कभी भी करवा देंगे। लेकिन हमें सेमिनार लेते समय बड़ा अफसोस होता था कि बैच की जो स्ट्रेंथ है उससे भी हम क्या है रजिस्ट्रेशन थोड़े एक्स्ट्रा कर देते हैं, ताकि कोई अगर किसी कारणवश एडमिशन न ले पाए तो हमारी सीट खाली नहीं रहनी चाहिए। तो जिस समय सेमिनार हम ले रहे होते हैं उससे पहले जितना बैच है वो फुल हो चुका होता है, रजिस्ट्रेशन हो चुके होते हैं, आधे बच्चों की फीस भी आ चुकी होती है और फिर हमें लगता है कि हम इनको क्या मोटिवेट करेंगे, एडमिशन तो ऑलरेडी पहले से जो है वो हो चुके हैं। तो ये स्थिति होती है। और दूसरे दिन जब बैच की घोषणा होती है, बैच मंगलवार को, जैसे संडे को सेमिनार होता है, मंगलवार को बैच शुरू होता है, तो जितने रजिस्ट्रेशन वाले होते हैं वो अंदर होते हैं और कई लोग ये सोच के आते हैं कि भाई अपन उसी समय जाएंगे और रजिस्ट्रेशन करवा देंगे। तो जितने बच्चे क्लासरूम में इस हॉल के अंदर भरे हुए बैठे रहते हैं खचाखच, जिस तरह से आज जो है ये तो जो गली है खाली रखी गई है मेरे आने के लिए, अदरवाइज जिस समय बैच शुरू होगा उस समय क्या पैसे मिलेंगे, अभी तो ये निःशुल्क है, तो इसलिए हमने कहा कि थोड़ी खाली भी रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहां तो क्या फीस है, पैसे लेते हैं, इसलिए इस जगह को भी शुरू शुरू में हम खाली नहीं रहते हैं, तो इस तरह से खचाखच भरे रहते हैं। तो एक अंदर क्लासरूम पूरी तरह से खचाखच भरा है और बाहर इतने ही लोग वापस वेट कर रहे होते हैं कि हमारा एडमिशन जो है वो हो जाना चाहिए इसमें। लेकिन चूंकि हमारी भी मजबूरियां होती है कि इससे ज़्यादा हम एडमिशन नहीं दे सकते, तो फिर वो बच्चे आते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि सर अब हम घर वालों को क्या कहेंगे, घर वाले हमें कहेंगे उल्टा कि तू एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में एडमिशन नहीं ले सका, एक सीट वो नहीं ले सका, तो तू RAS की सीट कैसे लेगा। तो इसलिए हम घर वालों को क्या जवाब देंगे, सर घर से जो है वो मौली बंधवा के और गुड़ धाने खा के, तिलक लगवा के, रजिस्टर के ऊपर जय सरस्वती माँ लिख के, गणेशाय नमः लिख के, और पूरे उस जतन के साथ हम आज आए हैं और आप यहाँ कह रहे हो कि एडमिशन ही नहीं है। तो इस तरह से इन लोगों का इतना ज्यादा नैतिक दबाव पड़ता है हमारे ऊपर कि हमें तुरंत घोषणा करनी पड़ती है कि रुको जरा, सब्र करो थोड़ा सा, और हम अगले सप्ताह जो है अगले मंगलवार को फिर से बैच की घोषणा करते हैं। और आपने देखा होगा पिछले साल का हमारा जो शेड्यूल था, एक महीने में हमने पांच बैच शुरू किए हैं। कई बार तो ऐसा करना पड़ा कि एक बैच की घोषणा की थी और इतने ज्यादा इतने ज्यादा लोग हो गए कि उसी तुरंत प्रभाव से कि इस हॉल में एक बैच शुरू हो रहा है और दूसरी क्लासरूम में दूसरा बैच जो है वो शुरू करना पड़ रहा है। तो ये सब देख के लग रहा है कि शिक्षा के प्रति जागरूकता जो है वो अब लगातार बढ़ती जा रही है। लोगों के अंदर प्रशासनिक अधिकारी बनने का जो क्रेज है वो बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है और इससे लग रहा है कि जब सब लोग इतना पढ़ना चाह रहे हैं तो इसका मतलब मार्केट में कंपटीशन बहुत ज्यादा हो गया है।
और ऐसे कंपटीशन के माहौल में थोड़ी सी भी लापरवाही, सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, तो वो कभी भी घटित जो है वो हो सकती है। तो आप लोगों को जो है वो सतर्क रहना है, सावधान रहना है। और इसलिए मैं एक बार सभी लोग जो आप यहाँ बैठे हैं और नीचे वाले क्लासरूम में जो लोग बैठे हैं, आप सभी लोगों का तहे दिल से धन्यवाद, आभार कि आप लोगों ने स्प्रिंग बोर्ड का मान और सम्मान इतना बढ़ाया, अपना इतना कीमती समय दिया आप लोगों ने। आप जैसे लोगों ने जिस तरह से अपना कीमती समय दिया है और यहाँ आए हैं, तो इसका मतलब निश्चित रूप से आपके मन में, दिल में स्प्रिंग बोर्ड के प्रति एक रेस्पेक्ट है, एक सम्मान है। तो उसके लिए मैं फिर से एक बार आपका जो है वो आभार व्यक्त करता हूँ। आज के सेमिनार में जो है वो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के जो भी जिज्ञासाएं हैं, जो भी आप लोगों की जो भाव लेके आए हैं, जो उम्मीदें लेके आए हैं, जो अपेक्षाएं लेके आए हैं, उन अपेक्षाओं को मैं पूरा करने की कोशिश करूंगा। हालांकि ऐसा संभव हो पाएगा या नहीं ये मैं नहीं जानता, लेकिन मैं मेरी तरफ से और हमारा पूरा स्टाफ हमारी तरफ से हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी उम्मीदों को, आपकी जिज्ञासाओं को हम पूरी तरह से संतुष्ट करें, पूरा करें और आज का आपका यहाँ आने का जो उद्देश्य था वो सफल रहे। और ये दिन जो है वो आपके जीवन में जो है कभी भी आप यूं याद करें तो इस दिन को थोड़ा पॉजिटिव वे में जो है याद करें। तो आज के सेमिनार में सबसे पहले तो मैं लूंगा, इसके बाद जो हमारे जो टॉपर्स हैं, सेलेक्टेड लोग हैं, क्योंकि रियल तो हीरो वो ही हैं। हम लोग तो क्या है, वो लोग हैं जो खुद तो पास हुए नहीं, लेकिन दूसरों को कहते हैं कि हम तुम्हें बना देंगे RAS, ठीक है। तो वो लोग हैं, तो जबकि हमने खुद ने भी एग्जाम दिए थे और हमने कोशिश भी की थी सेलेक्ट होने की, लेकिन दुर्भाग्य से जो है या सौभाग्य से, अभी तो लोग कह रहे हैं कि सौभाग्य से अच्छा हुआ सर आपका नहीं हुआ, तो अब नहीं होके पहले से ज़्यादा ठीक है, इस तरह से लोग कहते हैं। हालांकि पर रियलिटी ये है कि जिस समय नहीं हुआ था सिलेक्शन तो बहुत ज़्यादा दुख हुआ था, ठीक है। तो आ, हम लोग तो वो हैं, लेकिन वो लोग जो रियल हीरो हैं, जो सेलेक्ट हुए हैं, तो आज के सेमिनार में जो है वो जैसे आप जानते ही हैं, आपने विज्ञापन में, एडवर्टीजमेंट में देखा होगा तीनों के नाम। ईश्वरलाल गुर्जर जो है वो इस बार आईएएस में सेलेक्ट हुए हैं, वो आएंगे, एक तो आपको जो है वो मोटिवेट करेंगे, अपने अनुभव जो है वो सुनाएंगे। और ईश्वरलाल के जो अनुभव हैं वो वास्तव में बहुत ही अच्छे, सराहनीय जो है वो अनुभव हैं, क्योंकि एक व्यक्ति जिसने आईएएस के बारे में कभी सोचा ही नहीं था कि भाई मैं भी आईएएस बन सकता हूँ, जिस व्यक्ति ने शुरुआत में केवल यही सोचा था कि मैं एक मास्टर बन जाऊं, ये भी मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि जो है वो होगी, ऐसा उद्देश्य था। लेकिन ईश्वरलाल के ब्रदर इन लॉ जो है वो महेंद्र पाल गुर्जर जो है वो अभी हिमाचल प्रदेश कैडर में आईएएस हैं। और महेंद्र पाल की भी स्टोरी बहुत अच्छी स्टोरी है, जो Springboard Academy के ही स्टूडेंट रहे हुए हैं महेंद्र पाल। और वो भी, वो बंदा जब लालकोठी में इंस्टीट्यूट चलता था तो उस समय मेरे पास जो है वो आए और मुझे कहा कि सर मुझे केवल हिस्ट्री पढ़नी है आपसे।
और पूरा, पूरी कोचिंग नहीं करनी है, केवल हिस्ट्री पढ़नी है। तो स्प्रिंग बोर्ड की ये पॉलिसी नहीं है कि हम एक एक, एक सब्जेक्ट जो है वो पढ़ाएं। हम कहते हैं कि नहीं, हम पूरा फाउंडेशन ही पढ़ाते हैं, एक सब्जेक्ट पर्टिकुलर किसी को नहीं पढ़ाते हैं। तो फिर उसने रिक्वेस्ट की कि सर बात सुनिए मेरी पूरी, मैंने बचपन से लेके आज दिन तक कोई ट्यूशन नहीं किया है, कोई कोचिंग नहीं गई है, और मैं आईएएस भी बनना चाहता हूं इसी लेवल के साथ कि मैंने बचपन से लेके आज दिन तक जो है वो पेड कोचिंग नहीं की है, लेकिन और मैं पढ़ भी रहा हूं, मुझे कॉन्फिडेंस भी है कि मेरा आईएएस में सिलेक्शन होगा, लेकिन बाकी सारे सब्जेक्ट तो मैं पढ़ सकता हूं, लेकिन हिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मैंने कई बार कोशिश कर ली तो ये मेरे बस में आ नहीं रहा है, इसलिए बाकी वाले तो मैं वैसे ही पढ़ सकता हूँ क्योंकि कोचिंग आऊँगा या मोर बहुत ज़्यादा समय खराब हो जाएगा, और हिस्ट्री जो है मेरे समझ में नहीं आ रही है, तो इसलिए जो है वो प्लीज़ सर हिस्ट्री। फिर मेरे दो पुराने स्टूडेंट भी थे, उन्होंने भी कहा, और फिर मैं किसी की ऐसी जिज्ञासा देखता भी हूँ तो कई बार हम अपने नियमों को एक तरफ रख देते हैं, रिलैक्सेशन दे देते हैं। तो जो हिस्ट्री महेंद्रपाल को पहले बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी, कंट्रोल में नहीं आ रही थी, और स्प्रिंग बोर्ड से केवल हिस्ट्री की जो है वो कोचिंग ली, आ, उन दिनों हिस्ट्री में ही पढ़ाया करता था। आ, तो उसके बाद जो है अब उस व्यक्ति को वो हिस्ट्री जो कि इतने दिन तक समझ नहीं आ रही थी, वो हिस्ट्री इतना फेवरेट और प्रिय सब्जेक्ट हो गया कि फाइनली आईएएस के अंदर एक ऑप्शनल सब्जेक्ट लेना होता है तो वो ऑप्शनल सब्जेक्ट हिस्ट्री ही लिया, और हिस्ट्री ऑप्शनल सब्जेक्ट से पढ़ के जो है पहले आईआरएस में सिलेक्शन हुआ और उसके बाद सेकंड अटेम्प्ट वापस दिया तो फिर आईएएस में सिलेक्शन हुआ, और अभी हिमाचल प्रदेश के कैडर में वो आईएएस हैं। तो उन्होंने जो है ईश, ईश्वरलाल जो कि उनके जीजाजी हैं महेंद्रपाल के, तो एक तरह से स्प्रिंग बोर्ड, ये ऐसे बहुत सारे आपको उदाहरण मिलेंगे कि स्प्रिंग बोर्ड एकेडमी केवल एक व्यक्ति का कोचिंग संस्थान नहीं होता है। हम आजकल फैमिली टीचर्स बन गए हैं, फैमिली कोचिंग इंस्टीट्यूट बन गया है। हमारे यहाँ पे जो आते हैं, एक व्यक्ति आता है उसका सिलेक्शन होता है, फिर उसका भाई आता है, उसका भांजा आता है, उसका रिलेटिव आता है, और ऐसे कई परिवार आपको दिख जाएंगे एक ही परिवार में पांच पांच सात सात सदस्य जो है वो सेलेक्ट हुए हैं, और वो सारे जो लोग हैं वो स्प्रिंग बोर्ड से पढ़े हुए हैं। और इसकी सबसे बड़ी जो रीजन है, वजह है, एक व्यक्ति क्या है कि यूं भरोसा करता नहीं। अब मैं भले स्प्रिंग बोर्ड की कितनी तारीफें करूंगा, आप लोग इतना भरोसा करोगे नहीं, लेकिन आपके परिवार का सदस्य अगर आपको कह देगा कि देख तुझे वहां जाना है और वो जैसा कहे तुझे एग्जैक्टली वैसा ही करना है और हर बात को आंख बंद करके मानना है, उस पर किसी तरह का इफ एंड बट और डाउट नहीं करना है। तो यही वजह है कि जैसे कोई फ्रेंड सर्किल है या परिवार है तो एक व्यक्ति सेलेक्ट होता है, उसे यहाँ की अहमियत पता होती है और फिर वो अपने भाई को, अपने रिलेटिव को यही शब्द जो है वो कहता है कि देख तू वहां जा, निश्चिंत होके जा, किसी तरह का डाउट नहीं करना है और तुझे जैसा कहा जाए तुझे वैसा ही करना है।
तो यही वजह, जैसे दूसरा एग्जांपल देता हूँ कि जैसलमेर जिले से तीन भाई हैं जो है वो हिम्मत चारण, अशोक चारण और ललित चारण। तो उसमें सबसे पहले जो है वो हिम्मत यहाँ पे पढ़ने के लिए आया था, वो यहाँ पढ़ रहा था, उसका साल डेढ़ साल का पढ़ाई का यहाँ का अनुभव था। उसके बाद उसने अपने भाई अशोक चारण को जो है वो कहा कि भाई भैया आ जाओ, यहीं आ जाओ, स्प्रिंग बोर्ड ही ज्वाइन करो और आपको तो बिल्कुल कुछ ही ज़्यादा नहीं सोचना है। फिर वो अशोक ने भी यहाँ एडमिशन ले लिया, तो बाद में अशोक का आईआरएस में, आईएएस में सिलेक्शन हो गया। छोटे वाले भाई हिम्मत का आरपीएस में सिलेक्शन हो गया, आरएस में पचासवीं रैंक थी। और फिर इनके बाद इनका जो सबसे बड़े भैया हैं ललित चारण, जो कि फौज से रिटायर होके, और उस समय रिटायरमेंट बाद में हुआ था, आरएस की वैकेंसी आ चुकी थी, आरएस के प्री एग्जाम को जो है कुछ ही समय बाकी था। और जब ललित रिटायर होके आया तो उन्होंने कहा कि भैया कुछ भी नहीं करना है आपको, तो आंख बंद करके स्प्रिंग बोर्ड जाना है, और आंख बंद करके नहीं जाना, सॉरी नहीं पहुंच नहीं पाओगे <laughs> या थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए जाते समय तो आंखें पूरी खुली रखनी है, पढ़ाई करते समय भी आंखें खुली रखनी है, आ, लेकिन ये कहावत है इसलिए कि भाई थोड़ा आपको तो आंख मूंद के हर बात जो है माननी है। और आप देखो कि केवल दो महीने तीन महीने की तैयारी का समय मिला था, उसमें भी प्रीलिम्स में कहाँ तो आदमी कट ऑफ पार करने के लिए मर खप जाता है और अफसोस करता है कि एक नंबर और हो जाता तो मेरी प्रीलिम्स जो है वो पार हो जाती, लेकिन ललित ने दो तीन महीने की तैयारी में प्रीलिम्स में 100 नंबर का जो 98 या 100 स्कोर किया था, जबकि उस समय कट ऑफ 67 मार्क्स जो है वो गई थी, तो कट ऑफ से भी इतनी ज्यादा, और केवल तीन महीने की पढ़ाई से, और फिर फाइनल इंटरव्यू भी दिया और वो भी तहसीलदार है। तो एक भाई आईआरएस है, एक भाई आरपीएस है और एक भाई तहसीलदार है। तो तीनों भाई जो है वो सेलेक्ट हैं और स्प्रिंग बोर्ड जो है वो पूरी तरह से, तो एक तो ये सेलेक्ट होने के हिसाब से तो स्प्रिंग बोर्ड जो है वो है ही है, प्लस आजकल जो है ऑनलाइन भी हम आ गए हैं, तो ऑनलाइन में हमारे एक आदमी, एक घर का एक मेंबर जो है वो एडमिशन लेता है और कोर्स लेता है और उसके बाद घर के सारे लोग देखते हैं। और हमारे जो है वो कई तो हिस्ट्री की वो क्लासेस तो उनकी जो मम्मी है, उनके पापा हैं, वो भी देखने लग जाते हैं, छोटे बच्चे हैं वो भी देखने लग जाते हैं। तो Springboard Academy अब हर घर तक जो है वो पहुंच चुका है। चलो तो मैं वापस आ जाता हूँ उसी पे। तो फिर महेंद्र पाल ने जो है वो प्रेरित किया ईश्वर को कि भाई तुम्हें जो है वो जीजा जी आपको आईएएस की तैयारी करनी चाहिए, आपको RAS की तैयारी करनी चाहिए, आपको जो ज्यादा आगे आ, सोचना चाहिए। और वही उन्हीं की प्रेरणा से जो है ईश्वरलाल ने, तो आज जो है रिजल्ट आपके सामने है, आईएएस में सिलेक्शन हो चुका है, RAS का इंटरव्यू कॉल हो चुका है और सब इंस्पेक्टर का भी इंटरव्यू कॉल हो रखा था, लेकिन सब इंस्पेक्टर के इंटरव्यू से पहले आईएएस का रिजल्ट आ गया तो लगा कि भाई अब सब इंस्पेक्टर का इंटरव्यू देने की कोई जरूरत है नहीं। तो तीनों हाथ में लड्डू जो है, सॉरी दो हाथ होते हैं पर जो है दोनों हाथ में लड्डू और एक तीसरा लड्डू और एक्स्ट्रा था जिसको कि जो है वो रखा है एक तरफ। तो और ईश्वरलाल बहुत ही सरल हृदय एकदम आत्मीय भाव आपसे मिलेंगे तो आपको भी लगेगा कि एकदम निष्कपट और बिल्कुल निर्मल हृदय जो होता है, दिल होता है, जो भी बात होगी सारी बातें आपके सामने दिल खोल के जो है रख देंगे। कोई डिप्लोमेसी नहीं, कोई वैसी वाली बात जो है वो नहीं होगी जिससे कि आपको तो आप बहुत प्रभावित होंगे उनसे सुन। उसके बाद जो है वो आपको अगले जो वक्ता होंगी वो होगी पूजा यादव, जो अभी यहाँ चौमू में तहसीलदार हैं, आरटीएस हैं, नायब तहसीलदार के पद पे हैं। तो पूजा पूजा की स्टोरी और भी अलग है। पूजा का जो संघर्ष है वो बहुत लंबा संघर्ष रहा है। पूजा ने 2010 में तैयारी जो है वो शुरू की थी, तो 2010 का RAS एग्जाम दिया था, 2012 का RAS एग्जाम दिया था, सॉरी 2012 वाला एग्जाम जो है वो लास्ट था, 2012 वाला RAS का एग्जाम दिया था। लोग उस समय पूजा हमारे स्प्रिंग बोर्ड की सबसे टॉपर्स जो स्टूडेंट होते हैं टेस्ट सीरीज में जो या टेस्ट में टॉप करते हैं, वो हमेशा ही टॉप फाइव या टॉप टेन में रहती थी और हर किसी को पता था कि पूजा का सिलेक्शन 100 परसेंट जो है वो होगा। लेकिन उस समय एग्जाम का पैटर्न थोड़ा अलग था। उस समय ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते थे और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में जो है वो न्याय करने के लिए कि किसी ऑप्शनल में बहुत ज्यादा नंबर आ जाए तो उसके तो सारे सेलेक्ट हो जाएंगे और किसी में टफ पेपर आ जाए तो सारे फेल हो जाएंगे, इस तरह न हो, इसके लिए आरपीएससी ने स्केलिंग मेथड जो है वो अपनाया हुआ था। और उस स्केलिंग मेथड में कुछ लोगों की तो बल्ले बल्ले हो जाती थी और कुछ लोगों की मेहनत पे पानी फिर जाता था। तो कहीं न्याय भी होता था तो कहीं कहीं अन्याय भी होता था और वो न्याय और अन्याय दोनों होते थे। इस वजह से आरपीएससी ने अब वो सिस्टम ही चेंज कर दिया, अब वो ऑप्शनल सिस्टम ही हटा दिया और चार कंपलसरी पेपर जो है वो RAS में आपके रख दिए। इसलिए चारों पेपर है, सबके लिए एक समान है, अब कोई स्केलिंग वगैरह नहीं होगी। आपको जितने ये घोड़े और ये मैदान जितने दौड़ाने हैं दौड़ा लो, जितने नंबर लाने हैं उतने ले आओ। तो पूजा का दुर्भाग्य ये रहा कि पूजा के उस समय हिस्ट्री और फिलोसॉफी ऑप्शनल्स थी और उसमें बहुत अच्छा उसका जो है वो परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी थी, लेकिन वो स्केलिंग की वजह से जो है उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। और स्केलिंग की वजह से उधर सिलेक्शन न होना और आप जो है हमेशा और आपके साथ वालों के ज्यादातर के सबके सिलेक्शंस जो है वो हो गए। और इन बिटवीन परिवार में ऐसी स्थितियां उत्पन्न हो जाती है कि आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं कर सकते। दो तीन साल तक आपकी पढ़ाई इतने टेंशन में चले जाते हो आपकी, आपको अपने आप को संभालना ही बहुत मुश्किल हो जाता है। RAS की तैयारी करना तो बहुत दूर की बात। तो इतनी बाधाओं से, विघ्नों से, इतनी समस्याओं से गुजरने के बाद जो है वो वापस नए सिरे से जो है वो तैयारी करना और 2018 वाला जो बैच है RAS का जो वैकेंसी थी इसमें आ, उसने जो है वो चौरासीवीं रैंक जो है वो हासिल की और वो तहसीलदार के पद पे जो है वो अभी हैं। तो पूजा से जब आप सुनोगे तो किस तरह से एक इतनी लंबी समय तक जो है वो पेशेंस को बनाए रखना, धैर्य को बनाए रखना, अपने आत्मविश्वास को बनाए रखना और फिर जिंदगी में किस तरह से सफल होना है, तो वो चीज आपको जो है वो मिलेगी। और उसके बाद है फिर वापस पूजा मीणा जो कि सेवेंटी एट रैंक है।
पूजा शुरू से वैसे पढ़ाई में अच्छी थी, उस वो जिस दिन पहले दिन इस इंस्टीट्यूट में आई थी उस दिन ही उसको इतना कॉन्फिडेंस था कि मेरा तो सिलेक्शन होगा ही होगा, नहीं होगा वाले पे तो उसने कभी सोचा ही नहीं। अब होगा तो उसमें रैंक कौन सी आएगी ये एक जो है वो सोचा जा सकता है कि टॉप टेन में आएगी या टॉप फाइव में आएगी। और उसका रैंक जब 78 आई तो दो दिन तक उसने फोन नहीं उठाई किसी की, वो इतनी दुखी थी कि उसकी रैंक जो है वो बहुत पीछे आई है, उसको इससे बहुत ज्यादा उम्मीद थी। पहला ही अटेम्प्ट था और पहले ही अटेम्प्ट में इतना कॉन्फिडेंस और इस चीज का दुख होना 78 पे रैंक पे आने के बाद भी कि ये कोई रैंक नहीं है, रैंक टॉप टेन या टॉप फाइव में अगर रैंक होती तो वो उपलब्धि होती। तो वो उसके भी अनुभव और उसको जानने वाले, पूजा मीणा को जितने भी लोग जानते थे Springboard में, वो जितने भी पुराने स्टूडेंट, हमारा पूरा स्टाफ, वो जो है वो बहुत अच्छे से ऐसे जानते हैं जैसे कोई परिवार के सदस्य हो, क्योंकि वो हमेशा यहीं पे, यहीं ऑफिस में, रिसेप्शन पे, यहीं पे बैठे रहना, यहीं पे जो भी टीचर मिल गया उससे जो है कोई भी समस्या है, क्वेरी है तो वो एनी टाइम पूछते रहना। और इस वजह से Springboard में जितना भी स्टाफ है सबको पता था कि पूजा का सिलेक्शन होगा, निश्चित रूप से होगा और टॉप टेन में रैंक जो आएगी। और जब भी सबने जब सुना कि पूजा की रैंक 78 आई है तो सबको थोड़ा यूं अच्छा नहीं लगा था। तो इस तरह से ये इनके जो अनुभव हैं, ये लोग आएंगे तो इसलिए समय की बहुत कमी रहेगी, इसलिए मैं भी मेरी बातों को जो है थोड़ा जल्दी खत्म करने की कोशिश करूंगा। तो ये लोग हैं, तो इसलिए मेरी बातों को भले ही एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि मेरी बातों को भले ढंग से न सुने या न सुने, लेकिन उन लोगों की बातों को आप जरूर सुने और ये देखें कि जो ये सफल व्यक्ति अभ्यर्थी होते हैं वो किन रास्तों से गुजरे होते हैं, उनके जीवन के क्या अनुभव होते हैं, उनके सोचने का क्या नजरिया होता है, चीजों को वो किस तरह से देखते हैं। हम सभी लोग देखते हैं, इस पंखे को सभी लोग देख रहे हैं, कोई इस पंखे की स्पीड को देख रहा है, कोई ये देख रहा है कि ये लाइट से चल रहा है, अभी लाइट चल जाए तो कैसा होगा, कोई देख रहा है कि ये लोहे से बना हुआ है, कोई नेगेटिव सोच रहा है कि अगर ये पंखा गिर जाए तो कितने लोगों का माथा फोड़ेगा। भाई इस पंखे के बारे में सब सोच रहे हैं, सोच सकते हैं, कोई भी चीज सामने होती है, पर सबके सोचने का जो नजरिया है वो अलग-अलग तरीके से होता है। तो एक जो सफल व्यक्ति है वो जीवन में अपने आसपास की जो चीजें हैं उनको किस तरह से देखता है और किस तरह से उनको नोटिस करता है और किस तरह से उन चीजों से बाकी बातों को जो है वो ग्रह करता है, ग्रहण करता है। तो ये आप जब सीख लोगे तो आप भी अपने जीवन के दृष्टिकोण को जो सही कर सकते हैं और चीजों को ग्रास्पिंग जो पावर है आप उसको जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए मेरी बात भले ढंग से सुने या ना सुने, लेकिन उन लोगों की बात जो है बहुत अच्छे से सुनना और आखिर तक आपको बैठे रहना है, बीच में उठ के नहीं जाना है, क्योंकि ये जो जो चैलेंज, जो चुनौती आप स्वीकार करने वाले हो, ये बहुत लंबे समय तक चलनी है। और ये मैं हमेशा ही कहता हूं कि आरपीएससी आपकी ज्ञान की परीक्षा बाद में लेती है, पहले आपके धैर्य की परीक्षा लेती है कि आपको धैर्य है या नहीं है। और पेशेंस रखना आना चाहिए, लगातार बैठने की हिम्मत आपके अंदर होनी चाहिए, क्योंकि आप जब Springboard में एडमिशन लेंगे तो रोजाना छह घंटे की क्लास होगी।
तो रोजाना छह घंटे आपको बैठना है, तो और ये छह घंटे जो है वो अट्ठारह महीने तक बैठना है, और उसके बाद भी छह घंटे यहाँ बैठने के बाद घर जाके भी वापस छह घंटे बैठ के पढ़ाई करनी है। तो ये बारह घंटे बैठने का आपके अंदर क्षमता है या नहीं है, इसकी परीक्षा आज ही हो जाएगी। आज अगर आप थोड़ी देर में बोर होने लग जाते हैं, दुखी होने लग जाते हैं और आपको लगता है कि आप नहीं बैठ सकते, तो प्लीज मैं कह रहा हूं कि आपके घर वालों की खून पसीने की जो कमाई है, कठिन परिश्रम करके उन्होंने जो पैसे कमाए हैं, उनको वो पैसे हम कोचिंग वालों को मत दो आप, ठीक है। अगर आप छह घंटे नहीं बैठ सकते तो इसका मतलब आप जो है अट्ठारह महीने तक छह घंटे नहीं बैठ सकते, तो फिर आप RAS की तैयारी नहीं कर सकते, क्योंकि आपको रोजाना दस घंटे बैठना है, बारह घंटे बैठना है, ठीक है। ये बारह घंटे में कोचिंग चल रही है इसलिए, बाकी नॉर्मली वैसे आठ घंटे भी रेगुलर कोई व्यक्ति पढ़ता है तो उसका सिलेक्शन हो जाता है। तो रोजाना आपको अगले दो तीन चार साल तक, पांच साल तक जो है आपको इतना बैठना है, तो आप बैठ भी पाओगे या नहीं बैठ पाओगे, तो ये इसकी परीक्षा आज ही आप लोगों की जो है वो हो जाएगी। तो अभी अपन मैं जो टॉपिक्स हैं जिन पे बात करूंगा, सबसे पहली बात तो एक तो RAS की वैकेंसी के बारे में बात कर लेंगे। RAS के एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, इसको मैं सिंपल जो है वो पचास शब्दों में, सौ शब्दों में क्लियर कर दूंगा। ज्यादातर लोग आप में से जानते हैं RAS की परीक्षा आ, क्या होती है। फिर दूसरा कि RAS की परीक्षा देने के लिए क्या कोचिंग इंस्टीट्यूट जरूरी है या नहीं है, कोचिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, कोचिंग से सिलेक्शन होता है या नहीं होता है, इसके बारे में। फिर अगर कोचिंग का महत्व है तो कौन सी कोचिंग जो है वो सेलेक्ट करनी चाहिए, Springboard Academy को क्यों ज्वाइन करना चाहिए, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और तैयारी करते समय किन बातों का ध्यान रखना है आप लोगों को, उस चीज पे जो है वो चर्चा करेंगे। तो ये कुछ चीजें हैं जिनके बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि अपन आपके बारे में ही बात कर लेते हैं कि सबसे पहले तो आप अपना आत्म मूल्यांकन करें खुद का, कि आप RAS की तैयारी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और तैयारी करते हैं तो आपको किन चीजों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहली बात तो पेशेंस या धैर्य आपके पास है या नहीं है, सबसे पहले तो ये देखें। इससे पहले भी आपने जीवन में बहुत सारे टास्क उठाए होंगे, बहुत सारे चैलेंजेस का सामना किया होगा, चुना होगा कि मैं ये करूंगा वो करूंगा। तो इससे पहले जितने भी टास्क आपने लिए थे, क्या वो टास्क आपने पूरे किए हैं, और क्या वो टास्क आपने सिर्फ इस वजह से छोड़ दिए कि आपसे पेशेंस नहीं रहा? तो मैं ये कह, मैंने पहले ही कहा कि आरपीएससी ज्ञान की परीक्षा बाद में लेती है, पहले आपके धैर्य की परीक्षा लेती है, क्योंकि RAS की वैकेंसी कितनी भी लंबी खिंच सकती है, ओके। और एवरेज जो टाइम है तीन तीन साल का तो एक वैकेंसी को कंप्लीट होने में लगता है, फिर दो साल वैकेंसी आने में लग जाते हैं। तो एक बार एग्जाम दे के पास होता है तो व्यक्ति जो है वो चार पांच साल जो है वो लग जाता है। और पहले अटेम्प्ट में अगर सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर दोबारा देना पड़ेगा और फिर वही तीन चार साल जो है तो आपके समय लग सकता है। और एक बात है, आप में से कई लोग ऐसे होंगे कि इतना समय तो हम नहीं दे सकते, आप निश्चिंत रहो, एक बार इस फील्ड में एंटर करोगे तो अपराध जगत और सिविल सर्विसेज की दुनिया में केवल आने के रास्ते होते हैं, जाने के रास्ते नहीं होते, ओके। क्योंकि एक बार आप जो है, एक बार आप मानस बना लेते हो कि मुझे RAS बनना है, तो जो जिस दिन आपने ये तय किया कि मुझे RAS बनना है, उसी दिन एक तो उस रात आपको नींद नहीं आती, बस उसी रात पूरी रात यही सपने आते हैं, आप RAS अधिकारी हो, आप लाल बत्ती की गाड़ी में जा रहे हो और सारे जो रिश्तेदार और दोस्त हैं जो सेल्फी लेने आ रही है, कह रहे हैं सेल्फी लेने आ रहे हैं आपके साथ, तो आप जो है वो फूले नहीं समा रहे हो। प्लस आपके घर वालों को जब सुनाते हो तो बहुत रौब के साथ सुनाते हो, अब अपन को चाहिए फुल इज्जत, ठीक है, क्योंकि अब अपन कर रहे हैं RAS की तैयारी। तो उसके बाद आपके घर वाले भी शुरू शुरू में तो जो भी रिश्तेदार आएंगे उनको जो है वो नहीं भी पूछेंगे कि आपका बच्चा क्या कर रहा है, तो चला के उनको पूछेंगे पहले आपका बच्चा क्या कर रहा है, तो वो अपने बच्चे के बारे में बताएंगे, तो फिर वो अगलों की मजबूरी होगी, तो वो फिर, फिर वो आपके घर वालों को भी पूछेंगे आपका बच्चा क्या कर रहा है, तो आपके घर वाले इसी सवाल का तो जवाब इंतजार था, हमारा बच्चा RAS की तैयारी कर रहा है, ठीक है। तो आपके घर वाले बहुत आत्मविश्वास के साथ बढ़ जाएंगे, उनको अपने उस पे जो इतने सालों तक मेहनत करके आपको पढ़ाया लिखाया स्कूल कॉलेज में, उस पे प्राउड फील होने लगेगा। फिर आपके जो दोस्तों के बीच में जो भी जो है वो आपके भाई अब मैं फोन लगा के सबको RAS की तैयारी करने के लिए Jaipur जा रहा हूँ, RAS की तैयारी करने के लिए Jaipur जा रहा हूँ, और Jaipur और ट्रेन में जब आप रवाना होंगे अपने कस्बे से और यहाँ आए होंगे, तब भी आपकी इच्छा रही होगी कि आपसे पूछे लोग कि आप क्या कर रहे हो, तो कोई नहीं पूछेगा, तो सेम वही पुराना फॉर्मूला आप लोगों से पूछोगे, भाई साहब आप क्या कर रहे हो, भाई साहब आप क्या कर रहे हो, भाई साहब आप क्या कर रहे हो। और जब आप इतने लोगों को पूछोगे तो उनमें से एक न एक आपको भी पूछ ही लेगा, भाई साहब आप क्या कर रहे हो, मैं RAS की तैयारी कर रहा हूं। और ये सुन के डब्बे में जितने भी बैठे हैं, आजकल तो इतना नहीं होता, हमारे टाइम में थोड़ा ज्यादा होता था, आजकल तो सभी लोग RAS की तैयारी कर रहे हैं, ऐसा है क्या? तो डिब्बे में हमारे टाइम में ऐसा होता था, डिब्बे से उछल के लोग आता था कि अच्छा कौन है भाई RAS बन, भाई साहब अच्छा RAS की तैयारी कर रहे हो, भाई साहब RAS बन जाओ तो भूलना मत अपने कि ट्रेन के डब्बे में साथ में यात्रा की थी, ठीक है, वो भी आपको याद दिलाएगा। प्लस जो है आपके जो दोस्त हैं वो तो कहेगा देख भाई तू RAS बनने के बाद भूल तो नहीं जाएगा हमें, भाई का ध्यान रखेगा कि नहीं रखेगा, देख कितनी मदद कर रहे हैं यार तेरी, ये सब बातें याद, तो और तुम भी कहोगे मैं सबकी याद रखूंगा। और फिर जब तुम RAS एसडीएम के आवास के घर रेजिडेंस जो होता है उसके आगे से जो निकलते हो उपखंड अधिकारी लिखा हुआ होता है, तो फिर तुम्हारे अंदर से आवाज आ रही है जल्द आ रहा हूं मैं भी, ये क्वार्टर अपना ही होगा, ये यहाँ पे अपन ही रहेंगे। और फिर जो ही उपखंड अधिकारी लिखी हुई कोई गाड़ी निकलेगी तो भी आपके मन में जो है वही भाव आते हैं। तो इतने सपने देख लेता है, इतने सपने देख लेता है कि उसके बाद आदमी से ये रास्ता छोड़ा नहीं जाता। फिर हो सिलेक्शन या नहीं हो, पहली वैकेंसी में हो नहीं हो, दूसरी में हो नहीं हो, तीसरी में हो नहीं हो, लेकिन छोड़ा नहीं जाता, ठीक है। और वैसे घबराओ मत, अभी क्योंकि ज्यादा समय लग जाएगा कि सर इतने साल हमारे पास नहीं है, वो सब होता है। हमारा एक दोस्त है जो पहले आ, क्या वो खूब दस एक साल तक तैयारी की, शुरू शुरू में उसका नहीं हुआ तो एक दो तीन चार साल हो गए, तो छठा सातवां साल था, आठवां साल था, तब उसने जो है कहा कि यार भाई देख, अब इस RAS के पीछे पूरी जिंदगी खराब कर दी, पूरी जवानी खराब कर दी, पूरी युवावस्था खराब कर दी, आठ साल इसको दे दिए, अब मिल भी जाए तो कोई मतलब नहीं है। क्या मतलब है, इतनी कीमत जिस चीज की चुकानी पड़ रही है वो अब मिले तो कोई मतलब नहीं रहेगा। अपने तो शुरू में अगर सिलेक्शन हो गया होता तो कोई बात थी। तो उसके ये डायलॉग्स थे। फिर लास्ट अटेम्प्ट में उसका हो गया, हो गया तो फिर मैं कहा क्या भाई अब कोई बात है कि मतलब की बात है या नहीं है? तो मैं कहा देख भाई बात तो मतलब की है, वो तो आठ साल ही लगे थे, भले ही आठ साल और लग जाते और उसके बाद ये होता ना, बात तो होती है। मैं कहा, ऐसा क्या? अरे भाई ऑफिस के अंदर बाहर लाइन लगी होती है फरियादियों की, मिलने वाले लोगों की, रिश्तेदारों की, जहाँ शादी में जाओ पचास लोग घेर के खड़े रहते हैं, सेल्फियां लेते हैं और हर कोई इंट्रोडक्शन निकालता है, दूर दूर के रिश्तेदार है वो रिश्तेदारी निकालते हैं, वो बताते हैं कि ये ये फला रिश्तेदार हो। और फिर जब ऑफिस में लोग आते हैं काम के लिए और पेपर वेट को उल्टा करके, हाँ भाई बताओ क्या दिक्कत है तुम्हारी, और उस पेपर वेट को घुमाते हैं और उससे सुनते हैं ना उनकी बातें, तो अच्छा तो लगता है। और उसकी कीमत अगर ये सात साल आठ साल कोई कीमत ही नहीं है, ठीक है। तो बनने के बाद जो है वो ये, तो ये सारी जो चीजें हैं ये आपको एक बार इस रास्ते पे आते हो तो वैसे ये रास्ता आपको छोड़ने तो देगा नहीं जब तक कि तुम ओवरेज नहीं हो जाओगे और आरपीएससी तुम्हें मना नहीं कर देगी कि भाई साहब अब बहुत हो गया रहने दो, तब तक जो है। तो सबसे पहली चीज तो जो है आप में पेशेंस होना चाहिए और आप मेंटली पहले से इस चीज के लिए प्रिपेयर प्रिपेयर होना होता है आपको कि भाई मैं आपको मिलने वाली चीज भी इतनी बड़ी है कि उसके लिए इतनी मेहनत करनी है आपको। आदमी बहुत छोटी छोटी चीज के लिए खूब मेहनत करता है। अब मैं जब पढ़ता था तब मैंने इंस्पिरेशन ली थी, मैं रात में ट्रेन पकड़ने के लिए जा रहा था सुबह सुबह, नहीं सॉरी ट्रेन से उतरा था मैं, तो सुबह सुबह उतरा था, तीन बजे रेलवे स्टेशन से उतर के मैं आ रहा था, तो यहाँ मैंने गोपालपुरा मोड़ पे जो है वो लोगों को देखा था, न्यूज़पेपर के हॉकर्स तीन बजे उठते हैं, तीन बजे उठ के फ्रेश फ्रेश होके और फिर वो चार बजे यहाँ आ जाते हैं, न्यूज़पेपर कलेक्ट करते हैं और उस न्यूज़पेपर को फिर एक घंटे पर तक यहाँ बैठ के उनको सेट करते हैं, अलग अलग कॉपी मिलती है उनको, सप्लीमेंट्री जो आता है उसको सबको एडजस्ट करते हैं और न्यूज़पेपर बांटना शुरू करते हैं। आठ नौ बजे तक वो घर पहुंचते हैं और नौ बजे घर जाके स्नान वनान करते हैं, फिर खाना वाना खाते हैं और फिर वो दूसरे किसी काम पे जाते हैं। तो आप देखो, और एक हॉकर कितने रुपए कमाता होगा, और ये शेड्यूल उसका तीन बजे से लेके नौ बजे तक कितने घंटे हो गए, छह घंटे हो गए। और सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो, हर स्थिति में उसको जो है वो न्यूज़पेपर तो पहुंचाना ही है, क्योंकि लोग न्यूज़पेपर के इतने एडिक्ट होते हैं कि उनको सुबह सुबह फ्रेश होने से पहले भी कई लोग तो ऐसे हैं जिनको न्यूज़पेपर चाहिए ही चाहिए। और इसलिए हॉकर इरेगुलर नहीं हो सकता, अनियमित नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता। उसके घर में शादी भी है तो वो किसी दूसरे हॉकर की मदद लेगा कि वो वहां न्यूज़पेपर पहुंचना चाहिए। तो इतनी तल्लीनता से लगातार तीन सौ पैंसठ में से 360 दिन, 355 दिन वो रोजाना तीन बजे उठ के तीन बजे से नौ बजे तक जो है वो इतनी मेहनत करता है, छह घंटे मेहनत करता है, और उसके बदले में उसको क्या मिलता है, उससे कितने रुपए कमाता है वो मुझे खैर आइडिया नहीं है कितने रुपए कमाते होंगे, पर फिर भी पंद्रह हजार, बीस हजार, इससे ज्यादा पच्चीस हजार, तीस हजार, इससे ज्यादा कमाई नहीं होती। तो बीस हजार रुपए के लिए एक व्यक्ति अगर इतना नियमित हो सकता है, इतना जो है वो मेहनत कर सकता है, छह घंटे रेगुलर दे सकता है, तो आप अगर छह घंटे नियमित रूप से दे दो, छह घंटे इस तरह से हॉकर को आइडियल मान लो आप, और उसकी तरह अगर आप मेहनत कर लो तो आपको बदले में क्या मिलेगी? पंद्रह बीस हजार नहीं मिलेंगे, आपकी तनख्वाह जो है वो लाख दो लाख और रिटायरमेंट तक पहुंचते पहुंचते तीन चार लाख रुपए तनख्वाह होगी आपकी। आपका जो सोशल कद जो बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा जो बढ़ेगी, और आपको वो काम करने में जो आनंद आएगा, एंजॉय करेंगे। तो इतनी ऐसी चीजें मिल रही है कि जिसके लिए मैं कह रहा हूं छह घंटे क्या, आदमी को पंद्रह घंटे भी मेहनत करवानी जाए तो भी वो कम है, क्योंकि इसके बदले में मिलने वाली चीज बहुत बड़ी है। तो इसलिए जो है वो आपको रेगुलर ये प्रेरणा आप जो है वो ले सकते हैं, हॉकर से आप भी ले सकते हैं ये प्रेरणा। तो इस वजह से जो है कि भाई आपको नियमित रूप से मेहनत करनी है, कंटिन्यूटी आपकी मेहनत के अंदर जो है वो होनी चाहिए। तो आप वो चीज आपके अंदर है या नहीं है, ये चीज आपको जो है देखना है। ऐसा नहीं होगा आपको आज जोश आया है किसी को देख के, एक मूवी देख ली या एक दोस्त को देख लिया और उसको देख के जस्ट जोश आ गया और जोश में आप जो है वो यहाँ आ गए हैं, वो चीज नहीं होनी चाहिए। आप में पेशेंस जो है वो सबसे पहली चीज होनी चाहिए। दूसरी चीज है आपका, अब ये चूंकि ये जर्नी बहुत लंबी होती है, पेशेंस रखना है, जर्नी लंबी है, दो साल तीन साल तक की, दो घंटे तीन घंटे की बात हो तो कोई दिक्कत नहीं है, दो दिन दस दिन की बात हो तो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें मिनिमम तीन से चार साल तो आपको प्रोसेस प्रोसेस में ही लग जाते हैं। तो तीन चार साल तक आपको लगातार मेहनत करनी है, पेशेंस रखना है। पेशेंस कैसे रहेगा, उसके लिए दूसरी चीज आप में होनी चाहिए आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस। आपको भरोसा होना चाहिए कि मैं जिंदगी में सफल होऊंगा, और आत्मविश्वास होता है तो पेशेंस बना रहता है, आत्मविश्वास नहीं होगा तो आपका पेशेंस नहीं रह सकता। इसलिए दूसरी चीज आपको जो, जो नोटिस करनी है वो है आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस आपका है या नहीं है। अब वो कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ाया जाए, कॉन्फिडेंस भी सभी लोग कहते हैं आत्मविश्वास होना चाहिए, आत्मविश्वास होना चाहिए, आत्मविश्वास होगा कैसे, आत्मविश्वास बनेगा कैसे? बहुत सिंपल से फॉर्मूला है इसके आत्मविश्वास को बनाए रखने का। आत्मविश्वास को बनाए रखना है तो सबसे पहले तो आपका जो सोच है वो पॉजिटिविटी होनी चाहिए, आपकी सोच में सकारात्मकता होनी चाहिए, हर चीज में जो अच्छा पक्ष है उसको पकड़ने की क्षमता आपकी होनी चाहिए। दोनों चीजें, जैसे कि मैंने कहा कि पंखा हवा दे रहा है, कितना उपयोगी है, आ, इतने लोगों को जो है वो अगर ये आ, नहीं चल रहा होता तो कितनी गर्मी होती, कैसी हालत होती, आप पंखे में ये भी देख सकते हैं। दूसरा ये भी देख सकते हैं कि ये पंखा अगर गिर गया और माथा फोड़ देगा किसी का, तो आप पॉजिटिव पक्ष भी देख सकते हैं, नेगेटिव पक्ष भी आप देख सकते हैं। तो आप में पॉजिटिविटी जितनी ज्यादा होगी तो आपके आसपास की जितनी घटनाएं होगी उनमें आप सकारात्मकता को पकड़ोगे। सकारात्मक सोच अगर आपकी होगी तो आपका आत्मविश्वास भी जो है वो बना रहेगा। प्लस आत्मविश्वास दूसरा, एक तो सकारात्मक सोच से, और सकारात्मक सोच कैसे रहेगी इसके लिए आपका जो एनवायरनमेंट है, आपका जो फ्रेंड सर्किल है, उस पर मैं बाद में आऊंगा। फ्रेंड सर्किल आपका सबसे अच्छा होना चाहिए। दूसरी चीज, आप अगर मेहनत करते हो तो आपका आत्मविश्वास हमेशा बना रहता है। मुझे मेरा अनुभव दूं मैं कि हम जब पढ़ते थे, सात दिन अगर मैं लगातार अच्छे से मेहनत कर लेता था, इधर उधर कोई दोस्तों के रूम पे नहीं जाता था चाय पीने के लिए और बातें करने के लिए, और सात दिन में लगातार आठ दस घंटे आठ दस घंटे पढ़ लेता था, तो इतना कॉन्फिडेंस आ जाता था, इतना कॉन्फिडेंस आ जाता था कि एकदम से मैं RAS की किताबों को एक तरफ रखता था, सीधे IAS वाली उठाने लगता था। और उसके बाद लगता था IAS नहीं, अब तो मुझे चाहिए कोई अंतरराष्ट्रीय स्तर का जो है प्रशासनिक सेवा का एग्जाम, वो भी अपन क्लियर कर सकते हैं। और हमेशा वो गाना कि आज मैं ऊपर आसमां नीचे, ऐसा लगने लगता था सिर्फ सात दिन की मेहनत से। तो आत्मविश्वास बढ़ाने का सबसे जो आसान तरीका है वो है परिश्रम, मेहनत करो। मेहनत करोगे तो अपने आप आत्मविश्वास जो है बढ़ेगा, सीधा सीधा सा। आप जब मेहनत नहीं करते हो, पांच सात दिन मेरे पास स्टूडेंट आते हैं, वो घर में शादी है, घर में मकान का काम था, घर में कोई टेंशन हो गई और घर जाके आता है, उसकी पढ़ाई नहीं होती है सात आठ दिन, तो फिर वो डिप्रेशन में आता है और उसका कॉन्फिडेंस जो है वो डोल जाता है। इसलिए आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि मेहनत लगातार आपको करते रहना है, और जितनी मेहनत करोगे आपका आत्मविश्वास बना रहेगा। और मेहनत के साथ ही जो है वो वापस रिजल्ट भी होना चाहिए। आप नियमित हो, आप मेहनत भी कर रहे हो, प्लस जो है आप टाइम टू टाइम टेस्ट दे रहे हो, और टेस्ट में अगर आपकी रैंक अच्छी आ रही है क्लास के अंदर तो आपका आत्मविश्वास जो है वो बना रहेगा। तो ये बेसिक सी चीजें हैं जिससे आप अपने आत्मविश्वास को बनाए रख सकते हैं। कोई बहुत ज्यादा इसके लिए दूसरे हथकंडे या तरीके अपनाने की जरूरत बिल्कुल ही नहीं है। ओके, तो मैंने कहा पहली चीज पेशेंस होनी चाहिए। दूसरी चीज आपके अंदर आत्मविश्वास, खुद पे भरोसा होना चाहिए, खुद पे भरोसा। मैं जैसे मैं मैं अपने आप पे, और इसलिए मैं मेरे स्टूडेंट्स को कहता हूं कि खुद के बारे में कुछ गलत फहमियां ही पाल लो, भले ही कुछ गलत फहमियां होनी चाहिए खुद के बारे में। खुद को हमेशा अच्छा मानो, खुद को कभी भी आ, कमजोर या नेगेटिव मत मानो। खुद को अच्छा, जैसे मैं अपने आप को बहुत अच्छा और महान मानता हूं।
और मानना होता है, मुझे पता है कि मैं अपने आप को, जब मैं ही अपने आप को अच्छा नहीं मानूंगा तो दूसरे लोग मुझे अच्छा कैसे मानेंगे। तो इसलिए मैं जैसे पहले शुरू शुरू में जब मुझे लगता था कि यार मैं इकोनॉमिक्स कितनी अच्छी पढ़ाता हूँ, फिर मुझे कोई दूसरा टीचर लगता था कि यार ये इकोनॉमिक्स मेरे से अच्छी पढ़ाता है, और मैं इस मामले में निष्पक्ष हूँ, कोई ज्यादा अच्छा पढ़ाता है तो मुझे ये मानने में कभी बुराई नहीं होती। तो फिर अब मेरा आत्मविश्वास डोलने लगेगा कि यार मेरे से तो अच्छी ये पढ़ाता है, फिर मुझे दूसरा, पर मैं अपने आप को कम तो कभी नहीं मापूंगा, इसलिए मैं इकोनॉमिक्स के साथ साथ मैं पॉलिटी भी अच्छी पढ़ाता हूँ। फिर मुझे दूसरा आदमी मिल जाए जो इकोनॉमिक्स और पॉलिटी दोनों पढ़ाता है और दोनों मेरे से अच्छी पढ़ाता है, फिर मैं सोचूंगा मैं फिलोसफी भी पढ़ाता हूँ। फिर तीसरा मिलेगा वो फिलोसफी भी पढ़ाता है, तो फिर मैं मैं हिस्ट्री भी पढ़ा सकता हूँ। फिर वो वो हिस्ट्री भी पढ़ा, ऐसा आदमी मिल जाए जो सब पढ़ाता है, इकोनॉमिक्स पढ़ाता है, पॉलिटी पढ़ाता है, फिलोसफी पढ़ाता है, हिस्ट्री भी पढ़ाता है। तो चूंकि मेरे जो है वो ग्रेजुएशन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स थी और Springboard जब शुरू किया था तो फिजिक्स मैं पढ़ाता था, तो फिर मैं कहूँ ये आर्ट्स के सब्जेक्ट तो कोई भी पढ़ा दे, मैं इन आर्ट्स के सब्जेक्ट के साथ साथ फिजिक्स भी पढ़ा सकता हूँ। फिर आजकल जो है जितने भी आर्ट्स के सब्जेक्ट पढ़ाने वाले भी सारे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के ही लोग होते हैं। फिर पता चले वो एक आदमी और मिल गया जो फिजिक्स भी बहुत अच्छी पढ़ाता है। अब जब मुझे कुछ ही समझ में नहीं आता तो फिर भी टांग तो मैं मेरी ऊपर रखूंगा, मानूंगा तो मैं अपने को श्रेष्ठ। फिर मैं कहूंगा एटलीस्ट ये सब चीजें मेरे अंदर है, प्लस मैं एक अच्छा ह्यूमन बीइंग हूं, अच्छा इंसान हूं, मैं लोगों की पीड़ाओं को बहुत अच्छे से समझता हूं। अब ये एक ऐसा पैरामीटर है कि जिस पे आप कंपेयर कर नहीं सकते, और उसके बाद आप इतने मान हो जाते हो आपकी तुलना में दूसरा कोई नहीं है। तो कुल मिला के कैसी भी कैसी भी स्थिति हो, आप अपने बारे में जो है वो हमेशा अपने जो पॉजिटिव चीजें हैं उनको हमेशा देखते रहें, और उनको अगर आप देखोगे और उनको आप मैच्योर अच्छा करोगे, सुधारोगे, इंप्रूव करोगे, तो आपका आत्मविश्वास जो है वो बड़ा बना रहेगा। तो ये चीजें होगी आपको। तो तैयारी करते समय इन बातों का जो है वो आप लोगों को ध्यान रखना है, पेशेंस आपको रखना है, पहले से तैयार होकर रहना है। दूसरी बात जो है वो आपको आत्मविश्वास बनाए रखना है। आत्मविश्वास बनाए रखने के कितने तरीके हैं, पॉजिटिव जो नजरिया है वो आपका चीजों के प्रति होना चाहिए। ये बातें अगर आपके अंदर है और मेहनत सही दिशा में करनी होती है। मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं कि सर क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, सही दिशा में मेहनत क्या होती है, इसका सिंपल फॉर्मूला मैं बता रहा हूँ। जो मेरी बातें बहुत सामान्य सी है और मेरा ये मानना है कि दुनिया की सबसे महान बातें हमेशा सामान्य बातें होती है, और वो इसलिए सामान्य लगती है आपको ये क्योंकि ये कई बार कही गई है, कई बार सुनी गई है, इसलिए वो सामान्य बन जाती है। और चूंकि वो सबसे महत्वपूर्ण थी इसलिए कई बार कही गई और कई बार सुनी गई, इसलिए वो रोज सुनते हैं, रोज सुनते हैं, इसलिए अपने को सामान्य लगने लग जाती है। तो ये मेरा मानना होता है। तो इसलिए मेरी जो जितनी भी बातें हैं वो बहुत सामान्य सी हैं, आपने पहले कई बार सुनी है, आगे भी कई बार सुनेंगे। और ये बातें ऐसी है कि हर युग में कही गई है और हर युग में सुनी गई है, क्योंकि ये इतनी महत्वपूर्ण बातें हैं और सामान्य बातें ही महत्वपूर्ण बातें होती है। और जो आपको आश्चर्यचकित करने वाली बातें कभी भी महत्वपूर्ण नहीं होती, क्योंकि आश्चर्यचकित किया इसका मतलब जिंदगी में आपने पहली बार सुना है, जिंदगी में पहली बार सुना है इसका मतलब वो इतनी ढंग की नहीं थी कि इसको बार बार कहा जाता।
इसलिए आप आश्चर्यचकित जरूर हो गए, उससे प्रभावित हो गए, इंप्रेस हो गए, लेकिन वो बात इतनी कोई महत्वपूर्ण थी नहीं, होती तो उसको भी कई बार कहा जाता पहले भी, ठीक है। तो इसलिए मेरी बातें जो है वो बहुत साधारण सी बातें हैं। तो ये चीजें आपके अंदर अगर है, सही डायरेक्शन में जो है वो आपकी मेहनत होनी चाहिए, पढ़ाई सही डायमेंशंस में होनी चाहिए। तो क्या पढ़ाई करें, ये मेरे पास बच्चे आते हैं तो मैं इसका सिंपल सा फॉर्मूला बताता हूँ कि पुराने यूपीएससी के और RAS के क्वेश्चन पेपर्स लो, आपकी टेबल पे वो क्वेश्चन पेपर पड़ा रहना चाहिए और आप उसमें से कभी भी उठा के क्वेश्चंस जो है देखते रहो। आए आपको आंसर आए नहीं आए कोई दिक्कत नहीं है, आपके दिमाग में वो प्रश्न जो है वो रहने चाहिए। और जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है, जो क्वेश्चन आता है वो आपके दिमाग में लंबे समय तक नहीं रहता, लेकिन जो चीज नहीं आती है वो चीज एक बार प्रश्न आया आपको आंसर नहीं आया तो वो आपके खटकेगा हमेशा दिमाग में, और वो आपकी क्यूरियोसिटी को बढ़ाता है। और आप जब भी पढ़ोगे तो उससे रिलेटेड कहीं कोई जानकारी होगी तो आप बहुत ज्यादा जिज्ञासा के साथ उसको जो है वो पढ़ोगे। तो पुराने क्वेश्चन पेपर्स अगर आप अपने सामने जो है वो रखोगे तो उससे पता चल जाएगा कि यूपीएससी और आरपीएससी किस तरह के क्वेश्चंस पूछती है। तो आपको क्या पढ़ना चाहिए, वही पढ़ना चाहिए जो कि एग्जाम में काम आए। एग्जाम में काम कब आएगा, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वैसे आपको पढ़ाई जो है वो करनी है। तो ये चीज जो है वो आपको, ताकि ये क्वेश्चन पेपर्स जो होंगे वो आपको सही दिशा में जो है वो मेहनत करवाएंगे। अब आ जाते हैं, तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको अपने बारे में जो है वो ध्यान रखनी है। और उसके बाद आ जाते हैं कोचिंग के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी। मैं जल्दी बात खत्म करूँ, मुझे लग रहा है मैं ज्यादा समय ले रहा हूं आपका, क्योंकि दो वक्ता और भी हैं। सबसे पहली बात, कोचिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? तो इसमें मैं ये कहता हूं कि दोनों तरह के लोग होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सेल्फ स्टडी से पढ़ाई करते हैं और वो सेलेक्ट होते हैं। और यूपीएससी में तो, आईएएस में तो आजकल 60% 70% लोग जो है वो सेल्फ स्टडी वाले ही होते हैं जो सेलेक्ट होते हैं आईएएस के अंदर। तो आप देखोगे तो ज़्यादातर जो है, हाँ, वो लास्ट में मॉक इंटरव्यू देने के लिए कहीं पे चले जाते हैं, इसलिए कोचिंग इंस्टीट्यूट्स वाले दावे कर लेते हैं कि भाई ये हमारे यहाँ से पढ़े हुए हैं, तो मॉक इंटरव्यू स्टूडेंट सब जगह दे देता है। बट अदरवाइज यूपीएससी में ज़्यादातर जो है वो सेल्फ स्टडी से होते हैं। और फिर वो शायद वो लोग होते हैं जो आईआईटीएन होते हैं, बचपन से ही गॉड गिफ्टेड लोग होते हैं, जिनको ईश्वर बहुत ज़्यादा टैलेंटेड माइंड देता है, और फिर वो आईआईटी से और लाइफ में बहुत बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, तो वो लोग हैं। तो अगर आप बहुत उस तरह के इंटेलिजेंट व्यक्ति हो तो आपको कोचिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सेल्फ स्टडी से भी तैयारी कर सकते हैं। ओके, जहां तक RAS का प्रश्न है तो RAS में मैं ये नहीं कह सकता कि sixty percent seventy percent self study से होते हैं। RAS में भी बहुत सारे लोग हैं और टॉपर्स में भी बहुत सारे टॉपर्स ऐसे होते हैं जो सेल्फ स्टडी से सेलेक्ट होते हैं। तो सेल्फ स्टडी से सेलेक्ट हो सकते हैं आप, इसके लिए जो है वो ये जरूरी नहीं है कि आपको सिलेक्शन के लिए कोचिंग लेनी ही होती है। ओके, तो अगर आप कर सकते हैं, ये डिपेंड करता है कि आदमी क्या होता है कि एक तो आदमी होता है जो अपने आप को मोटिवेट कर लेता है।
अपने आप वो पढ़ाई कर लेता है। तो उसके लिए सेल्फ स्टडी अच्छी भी होती है, क्योंकि कोचिंग आने का टाइम, आने में आधा घंटा पौन घंटा लगता है, जाने में आधा पौन घंटा लगता है, तो डेढ़ घंटा आपका वैसे आने जाने में खर्च हो जाता है। प्लस एक जो टीचर है, हम लोग जो पढ़ाते हैं, वो एक कॉमन से कॉमन सबसे जो आ, कम इंटेलिजेंट बच्चा क्लास में बैठा है उसको भी बात समझ में आनी चाहिए, उसको ध्यान में रख के टारगेट करके हम पढ़ाते हैं। इसलिए एक बात को हम चार बार, पांच बार, छह बार रिपीट करते हैं, जबकि जो स्मार्ट बंदा है उसको एक बात एक बार में ही समझ में आ जाती है, तो वो पांच बार एक ही बात को सुनता है तो वो इरिटेट भी हो जाता है। तो अगर आप उस तरह के इंटेलिजेंट व्यक्ति हैं तो आप सेल्फ स्टडी से सेलेक्ट हो सकते हैं। अगर आप वैसे नहीं हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, बहुत इंटेलिजेंट व्यक्ति नहीं है, आप एक सामान्य व्यक्ति हैं, तो कोचिंग आपकी मदद जो है वो करती है। कोचिंग किस रूप में मदद करती है, कोचिंग के क्या बेनिफिट्स होते हैं, ये इस वजह से एक तो कोचिंग का सबसे जो पहला फायदा होता है वो है आपको नियमित बना देता है, रेगुलर बना देता है। आपकी सुबह सात बजे से एक बजे तक का बैच है तो आपको रोजाना छह बजे उठना ही पड़ेगा, सात बजे आना ही पड़ेगा, भले कैसी भी नींद आ रही है, कुछ ही हो रहा है, लेकिन आपको आना ही पड़ेगा। और यहाँ आके अगर आप बैठे हैं तो सात बजे से लेके एक बजे तक क्लास में बैठना ही पड़ेगा, भले कितना ही अर्जेंट फोन आ रहा है, भले कितने ही अर्जेंट कोई काम है, तो भी एक बार आए हो तो बैठ के पढ़ना ही पड़ेगा। बीच में घर पे बैठे हो आप तो बीच में कभी भी आपका इंस्टाग्राम चलाने का मन कर गया, कभी भी व्हाट्सएप चलाने का मन कर सकता है, सुबह नींद आई है तो सोने की इच्छा हो जाती है, फ्रेंड आया है कि ले चल मूवी देखने चलते हैं तो मूवी देखने चले जाते हो, घर से मम्मी का फोन आ गया बेटा बहुत याद आ रही है तुम्हारी, तो तुम बैग उठाए और घर भी चले गए। लेकिन नहीं, यहाँ अगर कोचिंग है तो आप जब मजबूरी में आपको पढ़ना ही पड़ेगा, तो आप सेल्फ डिसिप्लिन रह सकते हो, तो कोचिंग इस इस उद्देश्य से काम की नहीं है, अदरवाइज आपके लिए काम की है। दूसरी चीज है, एक पढ़ी हुई बात जो अपन पढ़ते हैं वो थोड़ी कम याद रहती है, कोई आदमी सुनाता है आपको बात तो वो बात आपको लंबे समय तक याद रहती है। ये दूसरा फायदा जो है कोचिंग का हो जाता है। तीसरा फायदा कि जो यहाँ पढ़ाने वाला सब्जेक्ट पढ़ाने वाला जो टीचर है वो उसको पिछले पंद्रह बीस साल का उस सब्जेक्ट को पढ़ने का अनुभव है और उसके किसी भी टॉपिक से रिलेटेड जितनी सारी चीजें हैं वो सारी एक साथ आपको बता देता है। और आप जो है खुद पढ़ेंगे तो एक ही किताब को पहली बार पढ़ेंगे कुछ चीजें याद होगी, दूसरी बार पढ़ेंगे कुछ दूसरी चीजों पे आपका ध्यान जाएगा कि पिछली दफा तो मैंने पढ़ा था, इस पॉइंट पे तो मेरा ध्यान ही नहीं गया था। तीसरी बार पढ़ोगे तो फिर कुछ नई चीजें आपको दिखेगी कि इन पे मेरा ध्यान नहीं गया था। तो इस वजह से इस तरह से जो है वो टीचर का पंद्रह साल का अनुभव जो होता है तो वो एक साथ निचोड़ उसको पूरा आपको जो है बता देता है। तो ये तीसरा फायदा है। चौथा, संगत से आपके आसपास जो है वो वातावरण होगा, आपका एनवायरनमेंट होगा, सत्संग जिसको कहते हैं, अच्छे लोगों की संगति। तो अगर घर पे बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं तो दिन में आपकी जो बातचीत है, या तो दूध लेने के लिए डेयरी के बूथ पे जाओगे उससे बात होगी, या फिर सब्जी वाले से बात होगी, या किराना की दुकान वाले से आपकी बात होगी, या पड़ोसियों से आपकी बात होगी, या मकान मालिक से आपकी बात होगी। और इन सबसे जो भी बात होगी उसमें पढ़ाई से रिलेटेड कोई टॉपिक नहीं होगा।
यहाँ आओगे तो आपकी ज्यादातर जो बात है वो यहाँ तैयारी करने आपके आसपास जितने भी लोग हैं वो सब RAS की तैयारी कर रहे हैं, वो सब IAS की तैयारी कर रहे हैं, इसलिए उनसे बातचीत भी होगी। तो संभावनाएं हैं कि आप, ज्यादा संभावना यही है कि आप जो पढ़ाई से रिलेटेड टॉपिक है उससे संबंधित आप बातचीत कर सकते हो, तो ये एक संगत जो है वो बनेगी। प्लस यहाँ आपको वैसे वाले दोस्त मिलेंगे जिनका सबका जो उद्देश्य है वो RAS बनना है, IAS बनना है, तो एक ही टाइप के जो दोस्त होंगे आपके, तो वो उससे एक ग्रुप स्टडी का जो माहौल जो है वो बनता है और हम कई चीजें जो है वो अपने दोस्तों से, आसपास के वातावरण से ज्यादा सीखते हैं, किताबों की बजाय हम वातावरण से ज्यादा सीखते हैं, तो वो वाला फायदा हो जाता है। फिर नियमित रूप से हर सात दिन में हर मंडे को यहाँ पे टेस्ट होता है, तो हर मंडे को आप अगर टेस्ट देते हो नियमित रूप से तो आप अपनी तैयारी को वापस तोल माप भी सकते हो कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है और लोगों की तुलना में आपकी तैयारी कैसी चल रही है। वो कि भाई एक तो कि भाई माँ माँ आज मैं अड़ो दौड़ियो जो झाड़ का ही लार रही है, मारवाड़ी कहावत है कि मम्मी आज मैं ऐसा दौड़ा कि सारे पेड़ पौधे पीछे छूट गए। फिर मम्मी ने कहा बेटा कोई दिन दूजा टाबरों और हाथ दौड़े देख जे पछ ठाप बढ़े कि तू किसी को पीछे छोड़ सकता है या नहीं छोड़ सकता। पेड़ पौधे तो पीछे ही रहेंगे, उनको तो पीछे छोड़ ही सकते हो, लेकिन लोगों के साथ दौड़ना तब पता चलेगा। तो घर पे बैठ के पढ़ाई करते हैं तो हमें इतना पता नहीं होता कि हमारी तैयारी का स्तर क्या है, और लोग भी पढ़ रहे हैं दुनिया में, तो उनसे कंपैरिजन जो है वो हो जाता है, नियमित टेस्ट हो जाता है, दूसरे लोगों से कंपैरिजन भी हो जाता है। और एक टास्क होती है कि मंडे को टेस्ट होता है, हम मंडे को टेस्ट रखते ही इसलिए हैं क्योंकि संडे के दिन छुट्टी होती है तो छुट्टी मना नहीं पाए बच्चे, और संडे को भी उनके ऊपर प्रेशर रहे ताकि संडे को भी उनको पढ़ाई करनी पड़े। बच्चे कहते हैं सर नहीं संडे की छुट्टी पर, उनको कहते हैं कि देखो संडे की छुट्टी होती है कॉर्पोरेट और जो सरकारी अफसर होते हैं, सरकारी कर्मचारी होते हैं उनकी होती है, तुम वो अभी हो नहीं, इसलिए कायदे से तुम्हारी स्थिति तो मजदूरों जैसी है, इसलिए मजदूरों को होती केवल अमावस की छुट्टी, तो इसलिए तुम्हारे भी जो है वो केवल अमावस की छुट्टी होनी चाहिए, बाकी छुट्टी नहीं होनी चाहिए। तो ये कुछ बेनिफिट्स जो है वो होते हैं कोचिंग के जो मैंने बताए हैं। फिर भी आप पे डिपेंड करता है, आपकी अगर पारिवारिक स्थिति या किसी वजह से आप अगर कोचिंग नहीं कर पाते हैं, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, तो नीचे स्प्रिंग, ये Springboard Academy के नोट्स मिलते हैं। आप वो नोट्स वही हैं जो यहाँ पे पढ़ाया जाता है, क्लास में पढ़ाए जाते हैं, और बच्चे जो लिखते हैं वो वो जो क्लास में पढ़ाया जाता है वही है।
रात दिन का अंतर आ जाता है।
नहीं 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 आता। <clears throat> आखिर वही नोट्स होते हैं जो क्लास में जो पढ़ाए जाते हैं। अब किसी बैच में टीचर है उसके टॉपिक में किसी बैच में कुछ दो बातें एक्स्ट्रा लिखवा दी, किसी बैच में वो दो बातें जो है वो छूट जाती है, तो इतना फर्क हो सकता है, फर्क नहीं होता। वो कि वो नोट्स हैं जो क्लास में पढ़ाए जाते हैं, तो आप वो नोट्स खरीद के सेल्फ स्टडी करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं और सेल्फ स्टडी से बन भी सकते हैं। और मैं तो कहता हूँ, उदाहरण भी देता हूँ बच्चों को कि सेल्फ स्टडी वाला जो है वो हमेशा से ही आगे रहा है। महाभारत में भी कौरवों पांडवों ने कोचिंग की थी और एकलव्य ने सेल्फ स्टडी की थी, और फिर भी तगड़ा धनुर्धर कौन था?
एकलव्य था, ठीक है। तो सेल्फ स्टडी का उदाहरण वहां से मिलता है। और सेल्फ स्टडी वाला इस कोचिंग वालों से भी ज्यादा, कोचिंग तो फिर क्या है कि अमीर आदमी हो तुम लोग, पैसे बहुत है, तो जैसे बादशाह अकबर जो है वो अनपढ़ था और वो किताबें पढ़ नहीं सकता था, तो उससे कहा यार क्या करे, किताबों में क्या लिखा हुआ है जानने का तो मुझे बहुत शौक है, तो पैसे देता था और आदमी को खड़ा कर देता था कि तू किताब पढ़ के सुना इसमें लिखा क्या है। वो जब भी फ्री होता था, हाँ पढ़ना बोलना शुरू कर दे। तो वैसी शहंशाहों जैसी फीलिंग लेनी है, राजाओं जैसी फीलिंग लेनी है, तो पैसे दो हमें और यहाँ आके बैठ जाओ और फिर हमें को अब बोलना शुरू कर दो। और फिर हम कोई बात जल्दी जल्दी बताते हैं, रुको जरा, रुक, ये वापस रिपीट ढंग से समझ में नहीं आई। तो कोचिंग जो है उन पैसे वाले लोगों के लिए है कि जो खुद ज्यादा इतनी मेहनत नहीं करना चाहते और कि हाँ यहाँ आके बैठ जाए और मास्टर को कहे ले अब बोलना शुरू कर, अब रुक रुक दो घंटे हो गए तो टॉयलेट वॉयलेट करके आएंगे, पानी वानी पी के आएंगे, तब तक रुक, फिर वापस आके बैठ गए, हाँ अब शुरू कर दो बोलना। तो इस तरह की जो है वो फीलिंग अगर आपको लेनी होती है तो वो कोचिंग है। बाकी सेल्फ स्टडी भी जो है वो आप कर सकते हैं और वो नोट्स जो है वो यहाँ से मिल जाते हैं। ओके, तो ये कोचिंग्स के फायदे होते हैं। अब है कि भाई कोचिंग में इतनी सारी कोचिंग्स हैं, उसमें स्प्रिंग बोर्ड क्यों ज्वाइन करना चाहिए? देखो गरिमान डाकण गुण के, तो मतलब घर की कोचिंग को बुरा तो कहूंगा नहीं, मैं तो मेरी तरफ से स्प्रिंग बोर्ड की तारीफ ही करूंगा कि स्प्रिंग बोर्ड सबसे श्रेष्ठ संस्थान है, मैं ऐसा कहूंगा। लेकिन फिर भी साथ ही मैं ये कहूँ कि वैसे तो सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले, सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट अच्छे ही होते हैं, क्योंकि सब में पढ़ाई का काम है और पढ़ाई जहाँ करवाई जाती है वो अब अपने आप में पढ़ाई एक अच्छी चीज़ है, इसलिए बुरा तो कोई होता ही नहीं है, सब अच्छे होते हैं। अब उसमें कुछ ज़्यादा अच्छे होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और कुछ बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, होते सारे अच्छे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तब हम कहेंगे कि हमारा वाला बहुत ज़्यादा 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 अच्छा है, तो इसलिए पर हम ये कहते हैं, ये स्वाभाविक है, हम भी कहेंगे आप दूसरे कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाओगे तो वो भी यही कहेंगे आपको कि वो बहुत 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 ज़्यादा अच्छे हैं। अब तय आपको करना है कि बहुत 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 ज़्यादा अच्छा कौन सा वाला है। तो इसलिए हम हमारे वाले को बहुत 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 ज़्यादा अच्छा बताने के लिए कुछ लॉजिक्स देते हैं, कुछ आपको बातें बताते हैं। रुको जरा, सब्र, ठीक है। तो वो हमारे कुछ फिक्स है, हम बता देते हैं कि आ, सबसे पहले तो आप लोग जो है हमारी बातों पे भरोसा ना करें, अखबारों में जो विज्ञापन आते हैं उन पे भी आप भरोसा ना करें, ठीक है, क्योंकि विज्ञापन अब वो प्री भी होता है, मेंस भी होता है, इंटरव्यू भी होता है। तो एक आदमी प्री की कोचिंग एक जगह से कर लेता है, मेंस की कोचिंग एक जगह से कर लेता है, इंटरव्यू मॉक इंटरव्यू देने के लिए दो दिन कहीं और भी चला जाता है। और एक दिन किसी एक दिन इंस्टीट्यूट में कोई आ गया और उसने फॉर्म भर दिया, उसके बाद इंस्टीट्यूट का तो दावा हो जाता है कि ये ये हमारा जो है स्टूडेंट है, और फिर उसका जो फोटो जो है सभी छाप देते हैं।
तो इस वजह से विज्ञापनों पे तो ज़्यादा, हमारे वाले विज्ञापन पे भी ज़्यादा भरोसा ना करें आप। विज्ञापन हम जो देते हैं उसमें बिल्कुल ही भरोसा ना करें, आ, किसी भी विज्ञापन पे ज़्यादा भरोसा ना करें। आ, आप जो है वो मार्केट में सर्वे करें और इसके लिए हमारा ये मानना है कि आप मार्केट में सर्वे करोगे, किसको पूछोगे? पहली बात तो जो सेलेक्ट हो चुके हैं उनको पूछोगे, और वो हमें पता है कि RAS की वैकेंसी में पिछली वैकेंसी जो एक हज़ार की वैकेंसी थी उसमें साढ़े छः सौ से ज़्यादा तो हमारे स्टूडेंट है, इसलिए आप उनसे पूछोगे तो स्वाभाविक रूप से वो स्प्रिंग बोर्ड का ही कहेंगे। इसलिए हम ये कहते हैं कि आप लोग जो है उन लोगों से पूछो जो पहले सेलेक्ट हो चुके हैं। अब हम दूसरा, हमारा ये भी कॉन्फिडेंस है कि जो हमारे से फिर पूछ लेना कि भैया आप पढ़े हुए तो नहीं हो, तो अगला कहेगा मोस्ट प्रोबेबली कि हाँ मैं स्प्रिंग बोर्ड से पढ़ा हुआ हूँ, तो फिर तो कि नहीं नहीं फिर उससे नहीं, मुझे ऐसे आदमी से पूछना है जो स्प्रिंग बोर्ड में नहीं पढ़ा है और सेलेक्ट हुआ है। आप उनसे भी पूछोगे तो वो भी कहेगा कि स्प्रिंग बोर्ड ही सही है। तो इसलिए, और ये आजकल आपके सब जगह आपके आसपास आपके जो तहसीलदार लगे हुए हैं, आपके नायब तहसीलदार लगे हुए हैं, आपके बीडीओ खुद के लोकल एरिया में, या जो आईएसडीएम लगे हुए हैं आपके एरिया में जो लगे हुए हैं, उनसे आप कंफर्म कर लें। और उनमें निश्चित रूप से ये दो एक जो है दो तीन जब तीन ही होंगे जो स्प्रिंग बोर्ड के स्टूडेंट ही होंगे, जो ठीक है। तो आप उन लोगों से पूछें, प्लस जो है किसी से भी सेलेक्ट हो, पहले जो सेलेक्ट हुआ है उससे पूछें, जो Jaipur में रह के RAS की तैयारी कर रहे हैं आप उन लोगों से भी पूछें, दस लोगों से पता कर लें, कंफर्म कर लें। उसके बाद जो टीचर्स हैं दूसरे कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ाने वाले जो टीचर्स हैं उनसे आप पूछें, ठीक है, और उसमें आपको पता चलेगा कि कई कोच सारे Jaipur में जितनी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उनमें जो टीचर्स हैं उनको तो रात दिन सब कोचिंग्स के बारे में पता ही होता है, तो उनके खुद के भाई भतीजे वगैरह रिश्तेदार और उनके फ्रेंड कहाँ पढ़ रहे हैं, जो पुराने सेलेक्ट लोग हैं उनके खुद के भाई भतीजे रिश्तेदार वगैरह कहाँ पढ़ रहे हैं। तो हमें पूरा भरोसा है कि अगर आप इतनी छानबीन कर लोगे, इतनी जासूसी कर लोगे, तो निश्चित रूप से सब जगह आपको एक ही निष्कर्ष जो है वो मिलेगा, वो स्प्रिंग बोर्ड का मिलेगा। तो इस तरह से मार्केट में उसके बाद भी हम कहते हैं कि आप पांच सौ रुपए रजिस्ट्रेशन के दो, जमा करवाओ, तीन दिन तक आप यहाँ पे आओ, पढ़ो, डेमो क्लास लो, हमारे टीचर्स को देखो, और उसके बाद जो है अब टीचर्स में शुरू में तो दो ही टीचर आप दिखेंगे, फिर आपको लगेगा कि बाकी वाले टीचर पता नहीं अच्छे होते हैं या नहीं होते हैं, तो इसलिए तुम लोग जो है तीन दिन के दौरान जितने भी दूसरे वाले जो बच्चे हैं, आपसे पहले वाले भी बच्चे हैं जो दो महीने से पढ़ रहे हैं, जो आठ महीने से पढ़ रहे हैं, जो दस महीने से पढ़ रहे हैं, उन स्टूडेंट से आप कांटेक्ट करो, उनमें जासूसी पूरी करो, पहले पूरे पूरा डाउट करो, पूरा संदेह करो कि ये जितने दावे कर रहे हैं वो सही है या नहीं है। तो उन सबसे आप जो है वो पूछो कि भाई क्या दो एक टीचर ही अच्छा है, दो टीचर ही अच्छे हैं, या बाकी वाले सारे टीचर्स अच्छे हैं। ऐसा तो नहीं है कि फीस लेने तक तो ये ढंग से पढ़ाते हैं और बाद में घास काट लेते हैं। तो आप उन सबसे पूछोगे तो हमें पता है कि हमारे बारे में जो है वो पॉजिटिव ही कहेंगे, क्योंकि एक बार यहाँ कोई भी आता है तो उसके बाद स्प्रिंग बोर्ड परिवार का सदस्य बन ही जाता है और उसके मुंह से any time spring board, spring board, spring board ही निकलता है। और ये तो हमारे प्रूव भी हो गया, हम कभी भी पेरेंट्स के जो स्टूडेंट है इनके पेरेंट्स से कभी भी मिलने मिलते हैं कहीं पे, तो पेरेंट्स का एक ही डायलॉग होता है, सारे पेरेंट्स का लगभग एक ही डायलॉग होता है कि ये जब से स्प्रिंग बोर्ड ज्वाइन किया है दिन भर घर में जो है वो spring board, spring board, spring board, ये सर ऐसे, वो सर ऐसे, वो सर ऐसे, यही माथा खाता रहता है। तो इस तरह से जो है ये आपको जो है तो सभी लोगों से उनसे जो है वो पूछें, कंफर्म करें, पता करें कि हम जो दावे करते हैं वो दावे सही है या नहीं है। ओके, तो ये आपके लेवल पे है। बाकी मेरे तरफ से मैं आपको आश्वासन दिला सकता हूं कि हम केवल आपके पैसे से संतुष्ट होने वाले नहीं है, हमें और पैसे चाहिए, हमें और लोकप्रियता चाहिए और हमें समाज का और सम्मान, मान और सम्मान चाहिए। और स्प्रिंग बोर्ड पिछले 10 साल से 2013 से लेकर 2023 तक Rajasthan में टॉप रैंक पे है और ये हमारे ऊपर बहुत बड़ा नैतिक दबाव रहता है। आप टॉप बनते हो तब तक आप एंजॉय करते हो, लेकिन जो ही आप टॉपर हो जाते हो, टॉप पे आ जाते हो, तब आपके ऊपर आप बहुत बड़ा मॉरल प्रेशर रहता है, क्योंकि अब आप टॉप हो और टॉप से वापस नीचे जाते हो तो बहुत बेइज्जती होती है और इस चीज का एहसास हमें बहुत ज्यादा है। और इसलिए स्प्रिंग बोर्ड तेरह साल, दस साल से, तेरह से लेके, तेरह के रिजल्ट से लेके और आज तेईस तक दस साल हो गए हैं। दस साल से Rajasthan में ये टॉप इंस्टीट्यूट है और सेकंड वाला है नहीं आसपास में। इतना ज्यादा गैप है टॉपर के और सेकंड रैंक के बीच में मेरिट का, वो आपको पता चल जाएगा। आप मार्केट शेयर भी देखोगे तो पता चल जाएगा। तो ये जो जिस जगह पे हम हैं और इस वजह से हमें जो समाज में मान और सम्मान मिलता है, हमें जितनी प्रशंसाएं मिलती है, प्लस पैसे तो मिलते ही हैं, ठीक है। तो ये सब जो है वो हम खोना नहीं चाहते, इस नहीं खोना चाहते, ये हम बरकरार रखना चाहते हैं और इसलिए हम जी जान से कोशिश करते हैं। इसलिए हम आगे भी कभी ऐसा नहीं है कि भाई एक एडमिशन के बाद हम संतुष्ट हो जाएंगे और हम, हम हमारी क्वालिटी को और ज्यादा इंप्रूव करेंगे और ज्यादा अच्छा करेंगे, पहले की तुलना में ज्यादा बेहतर करेंगे, पहले की तुलना में जो है वो डाउनफॉल नहीं आएगा, कम मेहनत जो है नहीं करेंगे। और आप जितनी उम्मीद कर रहे हो Springboard Academy से, उससे कई गुना ज्यादा आपको जो है वो हम वापस रिटर्न करेंगे। और आप एक आइडियल कोचिंग इंस्टीट्यूट क्या होता है इसकी सारी कल्पनाएं करके आ जाना आप, कि एक अच्छा आदर्श जो है कोचिंग इंस्टीट्यूट कैसा होता है वो सारी कल्पनाएं करके आ जाना। मैं कह रहा हूं कि उससे भी बेहतर अनुभव आपका यहाँ पे होगा। हाँ, आप यश चोपड़ा की फिल्मों जैसी कल्पना मत कर लेना, वैसा वाला तो आदर्श शायद नहीं हो पाएगा। अच्छा, तुम हंसे नहीं इस बात पे? अच्छा, पता नहीं है क्या? हाँ चलो ठीक है। वो यश चोपड़ा की फिल्में जब हम कॉलेज में थे तब देखते थे तो उसमें कुछ कुछ होता है और जो फिल्में जो थी तो उसमें कॉलेज लाइफ जैसी बताई जाती है, तो फिर हमें लगता था ये ऐसी कॉलेज कहाँ होती है, हे भगवान हमारे कर्म में ही बाटे ही बाटे लिखे हुए।
और फिर इधर उधर कहीं कोई मिलता था कॉलेज वाला तो उसे पूछते थे कि तेरी कॉलेज वैसी कॉलेज है क्या जैसी फिल्मों में बताते हैं। फिर किसी ने कहा कि ये फिल्मों में ही होती है, रियल में इस तरह की कॉलेज नहीं होती है, ठीक है। तो अब तुम वैसी कोई कल्पना करके आ जाओ तो, तो वो तो नहीं होगी, लेकिन एक पढ़ाई के नजरिए से आप जितनी अच्छे से अच्छी कल्पनाएं कर सकते हो, इमेजिनेशन कर सकते हो, आपको उससे बेहतर जो है वो एनवायरनमेंट यहाँ पे मिलेगा। ओके, तो आ, मैं इतना ही कहूंगा क्योंकि समय मैंने बहुत ज्यादा ले लिया है। फिर भी आप लोगों के प्रश्न आंसर जो है क्वेश्चंस, तो अब बैच के बारे में जानकारी जो है वो दे दो। देख, है? हाँ, ये बैच जो है दोनों दो दो बैच शुरू हो रहे हैं अभी। एक बैच है जो इंटीग्रेटेड बैच है, आईएएस और RAS दोनों की कंबाइंड जो है प्रिपरेशन होगी और वो तीन साल उसका ड्यूरेशन होगा। और जो ट्वेल्थ पास करके आए हैं या जो जिन्होंने फर्स्ट ईयर किया है उन बच्चों के लिए ये वाला जो बैच है, जो बेहतर बैच है, अच्छा बैच है, ये धीमी गति से आराम से बच्चों को दिमाग ध्यान में रखते हुए जो है वो पढ़ाया जाएगा। ओके, और दूसरा वाला बैच है जो RAS फाउंडेशन बैच होगा, जो आगे वाली आने वाली जो भी वैकेंसी है उस वैकेंसी के लिए पढ़ाया जाएगा। तो ये इस बैच का ड्यूरेशन 18 महीने होगा, डेढ़ साल होगा, और उस बैच का ड्यूरेशन तीन साल होगा। जो फर्स्ट ईयर और ट्वेल्थ पास वाले जो बच्चे हैं उनके लिए जो है वो तीन साल का है और फाउंडेशन बैच जो है वो 18 महीने का बैच है। ओके, और फी स्ट्रक्चर बता देंगे, 94,000 जो है वो इसकी है, 18 महीने वाले की है, और मात्र डेढ़ लाख रुपए जो है वो आ, तीन साल वाले बैच की है। अब तुम हंसो मत ऐसे, देखो आ, मैं फिर वो मेरे पास बातें बहुत है इससे रिलेटेड, मैं ये प्रूव करूंगा कि फीस भी बहुत नॉमिनल है, बहुत कम है। 18 महीने हम कहते हैं, 18 की जगह 20-22 महीने पढ़ाते हैं हम आपको, और 22 महीने के हिसाब से जो चौरानवे हजार रुपए हैं या जो डेढ़ लाख रुपए हैं, ये महीने के मात्र चार हजार रुपए बनते हैं। और महीने के चार हजार में प्राइमरी स्कूल के बच्चे को भी ट्यूशन नहीं पढ़ाता आज के जमाने में कोई, जबकि यहाँ तो जो है वो छह घंटे और पढ़ाएंगे, और स्कूल के बच्चों को एक घंटे और दो घंटे का ट्यूशन होता है, उसके चार पांच हजार रुपए जो है वो ले लेते हैं। तो आपको तो RAS बनाने के लिए हम पढ़ा रहे हैं, और कंपेरेटिवली और देखो फीस तो हम बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, और हो सकता है अगले बैच से हम बढ़ा भी दें। अगले ये नया सेशन है तो अभी बढ़ानी थी, थोड़ी सी थोड़ी सी बढ़ाएंगे, ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे, आप घबराएं नहीं। तो कुल मिला के फीस इतनी ज़्यादा नहीं है, और फीस उसको ज़्यादा लगती है जो बदले में वापस सीखता नहीं है। अब उन पैसे देते हैं, बदले में कोई चीज़ मिलती है तो अपन उस चीज़ में इतने खो जाते हैं कि उस पैसे देने का अपने को नहीं लगता, चीज़ आई है ठीक है, उसमें राजी हो जाते हैं, और बदले में कुछ नहीं आता है तो फिर अपने को लगता है पैसे गए। तो इसलिए आपने फीस दी और बदले में अगर आपने ज्ञान ले लिया, नॉलेज ले लिया, तो उस नॉलेज में आप इतने राजी हो जाएंगे कि आपको लगेगा कि इतना कुछ सीखा मैंने, तो तो आपको फीस ज्यादा लगेगी नहीं। आपने फीस दी और बदले में आपने कुछ सीखा नहीं, तो आपको लगेगा कि अरे यार ये तो फीस बहुत ज्यादा है। तो इसलिए आपको, आप पे डिपेंड करता है फीस कम है या ज्यादा है। आप बहुत कुछ सीखोगे यहाँ से तो तो आपको लगेगा कि फीस बहुत कम है, और आपने कुछ नहीं सीखा तो आपके लिए फीस बहुत ज्यादा है। और वैसे चार पांच हजार रुपए होती है, इसलिए ये फीस कोई इतनी ज्यादा नहीं है। तो ये तो फीस स्ट्रक्चर है दोनों का। और उस फीस में आधी ये दो इंस्टॉलमेंट में लेते हैं ये वाली फीस, और वो तीन इंस्टॉलमेंट में लेते हैं। और दो इंस्टॉलमेंट में अभी तीन दिन बाद एक इंस्टॉलमेंट आपको जमा करानी है, और उसके बाद दो महीने बाद जो है आपको दूसरी इंस्टॉलमेंट जमा करवानी है, ठीक है। और बाकी वाला शेड्यूल जो है वो इंटीग्रेटेड वाला नीचे आपको जो है वो बता ही देंगे। तो ये दो बैच शुरू हो रहे हैं प्लीज। और एक जो होता है लोगों के दिमाग में कि मॉर्निंग का बैच बहुत अच्छा होता है, तो मैं आपके दिमाग से ये निकाल दूं कि मॉर्निंग का बैच अच्छा नहीं होता है, इवनिंग का बैच बहुत अच्छा होता है। शेड्यूल बता दूं, मॉर्निंग का बैच अगर आपका है, सुबह छह बजे उठोगे, सात बजे कोचिंग आओगे, एक बजे यहाँ से छुट्टी होगी, दो बजे तक घर पहुंचोगे, दो ढाई बजे खाना खाओगे, खाना खा के इतने छह घंटे से पढ़ रहे हो, खाना खाओगे, नींद आ जाएगी, आप सो जाओगे, पांच एक बजे उठोगे, पांच छह सात बजे ये गोधूली वेला होती है, इस वेला में कोई पढ़ाई नहीं करता, इसलिए तुम चाय पीने के लिए थड़ी पे चले जाओगे, फिल्म देखने जाने का भी ऑप्शन तुम्हारे पास हमेशा होता है, फिल्म देखने चले जाओ, दोस्त के रूम पे जाने का ऑप्शन होता है, हमेशा जाता है, इधर उधर जाके तुम्हारा टाइम जो है वो खराब हो जाएगा। फिर शाम को आओगे, आठ बजे आओगे, खाना खाओगे, आठ से दस बजे तक पढ़ोगे, दो घंटे पढ़ोगे, और फिर तुम्हारे दिमाग में आएगा कि यार सुबह जल्दी छह बजे वापस उठना है, इसलिए दस बजे सो जाओगे। तो घर पे पढ़ाई कितनी की, दो घंटे, आठ से दस बजे, बाकी टाइम। और हमेशा ऑप्शन खुले रहते हैं, फिल्म देखने जाना है, मार्केट जाना है, कहीं पे भी जाना है तो आप दिन में जा सकते हो, और वो जाओगे तुम लोग, ठीक है। अब आप इमेजिन करो दूसरा वाला बैच जो आपका बैच है, जो एक बजे से शुरू होगा, ठीक है। सुबह उठोगे, वो कि वो छह बजे उठ गए आप, ठीक है, छह बजे आप पढ़ने बैठ गए, छह बजे से लेके दस ग्यारह बजे तक लगातार पढ़ाई कर ली। और सुबह सुबह की जो पढ़ाई होती है वो बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, माइंड एकदम नींद ली हुई होती है, दुनियादारी में माइंड इन्वॉल्व होता नहीं है। और मैं आपको कहूंगा कि न्यूज़पेपर सुबह सुबह नहीं पढ़ना है। न्यूज़पेपर अगर आप सुबह सुबह उठ के पढ़ रहे हो तो आप अपने आप को बर्बाद कर रहे हो, इसलिए सुबह सुबह उठते ही न्यूज़पेपर मत पढ़ो, न्यूज़पेपर शाम को पढ़ो या दोपहर में पढ़ो। सुबह एकदम फ्रेश माइंड है, सीधे उठो, पढ़ने बैठ जाओ, कोई चीज जो समझ में नहीं आ रही वो चीज समझ में आएगी। और ब्रह्म मुहूर्त में जो पढ़ाई की है वो हमेशा के लिए याद रहेगी आपको, सेल्फ स्टडी। तो सुबह छह बजे से लेके जो है वो दस बजे तक कितने घंटे हो गए, चार घंटे। फिर दस बजे जो है वो नाश्ता वास्ता कर लो, और उसे ये तीन घंटे का समय है, उसमें दो एक घंटा तैयार होने में दो घंटे और पड़ेगी। अब सुबह न तो तुम फिल्म देखने जा सकते हो, सुबह सुबह न तो फिल्म चलती है, शो चलता है, न मार्केट होता है, न तुम्हारा खोड़ला जो डिस्टर्ब करने वाला दोस्त है वो तुम्हारे पास सुबह सुबह उठ के किसी की दूसरे रूम पे जाने की भी इच्छा नहीं होती, तो कोई नहीं आएगा। इसलिए सुबह सुबह जो है पांच छह घंटे की पढ़ाई कर ली आपने। उसके बाद तुम एक बजे यहाँ आ गए, एक बजे से सात बजे तक वो जो पांच से सात दूसरे वाले मॉर्निंग बैच वाले जो इधर उधर रोते फिर रहे हैं, उसमें तुम पढ़ाई कर रहे हो गोधूली वेला में। सात बजे छुट्टी होती है, सात बजे के बाद कहीं जाने की कोई गुंजाइश होती नहीं दोस्त के रूम पे, ठीक है। आप गए, घर गए, खाना खाया, फिर पढ़ने बैठ गए आठ बजे, आठ से दस बजे तक तुम भी पढ़ लिए और वो भी पढ़ लिए, तो ये और घर पे पढ़ाई होगी। कितने घंटे हो गए? कुछ ज्यादा नहीं हो गए?
तो ये दोनों बैच का कंपैरिजन है और ये रियलिटी है। मैं आपको हिप्नोटाइज करके मंत्रमुग्ध नहीं कर रहा हूं, ये वास्तविकता है, ईमानदारी से आप इसमें सोचना। इसलिए हमेशा ही जो समझदार स्टूडेंट होता है वो इवनिंग का बैच चूज करता है। और फिर भी ठीक है, तो अब जो है तो ये दोनों ही बैच जो है वो इवनिंग के हैं। जो ये इंटीग्रेटेड बैच है ये चार घंटे की बैच होगा, तीन बजे से सात बजे तक। शुरुआत में आपका भी जो फाउंडेशन बैच है ये भी चूंकि छह घंटे लगातार बैठने की तुम्हारी जो प्रैक्टिस नहीं है इस समय, इस वजह से जो है वो थोड़े दिन तक ये भी तीन से सात बजे तक होगा। फिर पांच सात दस दिन बाद जब तुम चार घंटे बैठने की आदत पड़ जाएगी तब हम आपको जो है वो छह घंटे कर देंगे। हाँ, मीडियम का कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका जो मीडियम है जिसमें आप कंफर्टेबल फील करते हो वही मीडियम जो है वो आप रखें। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। यूपीएससी में इंग्लिश मीडियम का थोड़ा ज्यादा रहता है तवज्जो होती है, लेकिन इस बार यूपीएससी में भी हिंदी मीडियम के खूब लोग जो है वो सेलेक्ट हुए हैं। और अब मीडियम चेंज करना तुम्हारे बस की बात है नहीं, इसलिए जो तो अपना है वो बहुत अच्छा है। ओके, तो इसलिए मीडियम का और स्प्रिंग बोर्ड यहाँ पे जो जो बैच हैं वो हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही हैं। आप निश्चिंत रहें, इंग्लिश मीडियम वाले बिल्कुल ही जो है वो ये बाइलिंगुअल पढ़ाया जाता है, हिंदी में भी समझाया जाता है, इंग्लिश में भी समझाया जाता है। इसलिए आपके लिए भी ये सुविधा और है कि भाई हर चीज को हिंदी में भी समझा दिया और इंग्लिश में भी समझा दिया, तो दो बार। तो इससे इंग्लिश वालों का फायदा ये हो जाता है कि उनकी हिंदी बहुत कमजोर हो जाती है, तो कमजोर होती है, इसलिए उनकी हिंदी भी इंप्रूव हो जाती है साथ में, क्योंकि एक सौ बीस नंबर की हिंदी आती है, वो एक सौ बीस नंबर की हिंदी आपकी अच्छी होनी जरूरी है। और इंग्लिश में हिंदी मीडियम वालों को ये फायदा हो जाता है कि इंग्लिश से फोबिया होता है लोगों का कि इंग्लिश नहीं आती, इंग्लिश और इंग्लिश के सीखी कैसे जाती है एनवायरनमेंट से, वातावरण से, तो उनको हिंदी मीडियम वालों को ये फायदा हो जाता है कि रोजाना हर टीचर जो है एक बार हिंदी में भी समझा रहा है, इंग्लिश में भी समझा रहा है, हिंदी में लिखवा रहा है, इंग्लिश में भी लिखवा रहा है, तो रात दिन इंग्लिश के शब्द आपके आसपास वातावरण कानों में पड़ेंगे तो इंग्लिश का जो फोबिया है वो दूर हो जाएगा। और थोड़े दिन तुम भी अपने आप को मानने लग जाओगे कि भाई मैं, तुम भी जो है वो जब वो टीचर इंग्लिश में बोल रहा होगा, समझा रहा होगा, तब भी वो जो है वो तुम हिंदी वाले भी हाँ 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 ऐसे जो है वो सुनेंगे। तो इसलिए हिंदी मीडियम का कोई दिक्कत जो है वो आपको किसी भी तरह से जो है वो नहीं आएगी। अरे क्वेश्चन आंसर सेशन अभी मत रखो, आ, अभी जो है समय थोड़ा कम है। और बाकी आ, आपके जो डाउट्स थे वो तो मैंने लगभग पूरे जो है वो कर ही दिए हैं। तो और अभी और लोग भी आएंगे, तो इस वजह से जो है आ, मैं या आ, और भी कोई क्वेश्चन हो तो एक दो पूछ लो। देखिए रिलेवेंट क्वेश्चन होना चाहिए, तैयारी से रिलेटेड, ठीक है, फालतू का क्वेश्चन मत पूछना।
सर ये जो फाउंडेशन वाला बैच चलेगा ये वैकेंसी को टारगेट करके चलेगा, जो और बैच पहले से रेगुलर चल रहे हैं उसी स्पीड में चलेगा?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, वैकेंसी को तो टारगेट किया जाएगा इसमें, ठीक है, जो फाउंडेशन batch है इसमें नेक्स्ट जो वैकेंसी आएगी उससे प्रीलिम्स एग्जाम जब आरपीएससी करवाएगी तो आरपीएससी प्रीलिम्स से पहले पहले जो है एग्जाम से पहले आर, जो प्री का सिलेबस है वो पूरा करवाया जाएगा और मेंस एग्जाम से पहले जो है वो batch को कंप्लीट किया जाएगा।
सर जो यूपीएससी
इसलिए जिनका ये एग्जाम नहीं देना है तो वो लोग जो है वो इंटीग्रेटेड batch जो है तीन साल वाला वो जो है वो आपके पास तीन साल हैं तो आप आराम से उस batch को जो है ज्वाइन करें।
सर यूपीएससी के लिए जो ऑप्शनल सब्जेक्ट चुनते हैं दो, वो किस बेस पे चुना जाए?
हाँ, पहली बात तो यूपीएससी में दो ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं होते हैं। यूपीएससी में अब एक ही ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है। पहले के जमाने में दो ऑप्शनल सब्जेक्ट हुआ करते थे, वो एक एक ही होता है।
वो इंक्वायरी रूम में दो लिख के बताए थे, वो इंक्वायरी रूम की इंक्वायरी की थी ना मैंने, तो उसमें दो ऑप्शनल सब्जेक्ट बताए थे उस बेस पे।
हाँ? हाँ। हाँ, नहीं किसी ने कोई नया बैठा होगा वहां पे उसको पता नहीं होगा।
मैम मैम थी एक, तो वो चुनने का तरीका बताना एक बार।
हाँ जो भी है तो मैं बता रहा हूँ ना अब। हाँ, अब जो है पहली बात। दूसरी बात, ऑप्शनल सब्जेक्ट चुनने के लिए पहले के जमाने में ये पूछा ताची की जाती थी कि भाई कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट लें, क्योंकि पहले वो स्केलिंग सिस्टम होता था। स्केलिंग सिस्टम की वजह से साइंस के, कॉमर्स के सब्जेक्ट्स जो है वो नहीं चलते थे और ह्यूमैनिटी के आर्ट्स के सब्जेक्ट ही चलते थे यूपीएससी में। तो हिस्ट्री हो गई, फिलोसफी हो गई, पॉलिटिकल साइंस हो गई, हिंदी साहित्य हो गया, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, ज्योग्राफी हो गई, सोशियोलॉजी हो गई, तो ये सब्जेक्ट ही चलते थे, इसमें ही सेलेक्ट होते थे। इसलिए जो आईआईटीएन बंदे होते थे, आईआईटी किए हुए लोग, वो जिनकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स बहुत अच्छी होती थी, वो लोग भी ये ह्यूमैनिटी के सब्जेक्ट लेके एग्जाम देते थे। और इसलिए उस जमाने में ये पूछा जाता था कि कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट चलता है और कौन सा नहीं चलता। लेकिन जब से अब इन्होंने स्केलिंग सिस्टम खत्म कर दिया है और प्लस जो दो से एक ऑप्शनल कर दिया है और सब सेल्फ स्टडी से तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि मैंने ज्यादातर कहा, तो ज्यादातर लोग उनके जो ग्रेजुएशन में के दौरान जो सब्जेक्ट पढ़े हुए सब्जेक्ट होते हैं वही लेते हैं। तो अब हर साल किसी साल किसी सब्जेक्ट में कोई चल जाता है, किसी में भी नंबर आ जाता है, किसी में भी नहीं आ जाते, नहीं आते हैं। इसलिए अब ये ट्रेंड जैसा कुछ भी नहीं है कि भाई ये वाला ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको लेना चाहिए। आपको जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट अच्छा लगता है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, जिसको पढ़ सकते हो, तो वो ऑप्शनल सब्जेक्ट जो है वो आपको लेना चाहिए। ओके, तो ये batch के बारे में दे दिया। और एक लास्ट रिक्वेस्ट मेरी आप लोगों से कि प्लीज फीस कम कराने के लिए जो है वो आप फोन नहीं करवाएं, क्योंकि ये बहुत बड़ी समस्या है हमारे लिए। और फीस जैसा कि मैंने आपको बताया बिल्कुल ही कम फीस है। ये जो आ, कौन सी नीट, जे जेई इनकी तैयारी करने वाले डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए लेते हैं और मात्र पता नहीं कितने महीने इनको जो तैयारी करवाते हैं उसके भी, जबकि जो है हम लोग बहुत डेढ़ दो साल आपको पढ़ाते हैं और उसके बदले में बहुत कम फीस आपसे लेते हैं। प्लस जो है इस वजह से हम लोग बहुत दुखी हैं। हमारे हमारे सबसे दुश्मनी हो रखी है, नेताओं से दुश्मनी हो रखी है, अफसरों से दुश्मनी हो रखी है, रिश्तेदारों से मेरी दुश्मनी हो रखी है, मेरे दोस्तों के फ़ोन उठाने मैंने बंद कर दिए हैं, क्योंकि मुझे पता है मेरे पास फ़ोन आया है तो किस लिए आया होगा, तो फीस के लिए। इसलिए मैं किसी के भी फ़ोन नहीं उठाता हूँ। और क्योंकि एक की फीस कम करो दूसरे की नहीं करो तो ये ठीक नहीं रहता, हमें अच्छा नहीं लगता कि एक व्यक्ति है जिसने ईमानदारी से आके सीधे नाइन्टी फोर थाउजेंड जमा करा दिए और उसके बगल में कोई व्यक्ति बैठा है उसने इधर उधर से फोन करवा के कम दिए हैं। तो जिसने कम करवा दिए हैं जिसने पूरे दिए, तो जिसने पूरे रुपए दिए हैं हमें लगता है कि हम उसके सामने अपराधी हैं। अगर वो भी कोशिश करता इधर उधर से करता तो वो भी फीस कम करवा सकता। तो एक से ज्यादा लें, एक से कम लें, और ये शिक्षा का मंदिर है, यहाँ तो कम से कम इतना भेदभाव नहीं होना चाहिए। ये हमारी मेन भावना है, बाकी पैसे वैसे से कोई फर्क नहीं पड़ता। और इससे फिर एक वो ट्रेंड चल जाता है, एक कम करवाता, दूसरा कम, तीसरा कम करवाता। तो इससे बचने के लिए हम मना करते हैं। तो इसलिए आपके भले कोई नेता हो, भले अफसर हो, आपके कोई भी रिश्तेदार हो, तो प्लीज उनसे ये कहें कि वो हमसे इस बात के लिए नाराज ना हो कि वो हमने फीस कम नहीं की। और इसलिए हम किसी की भी फीस जो है वो कम नहीं करते हैं, किसी की नहीं करते। इसलिए प्लीज जो है वो, हाँ, फिजिकली चैलेंज्ड कोई व्यक्ति है तो निश्चित रूप से विडो है कोई, तो वो उनको हम जो है पूरी तरह से कंसिडर करते हैं। और उनकी जैसी स्थिति है उसके हिसाब से अगर उनकी बहुत ज़्यादा खराब स्थिति है और बहुत ज़्यादा वैसी है तो हम पूरा फ्री उनको जो है वो पढ़ा देते हैं। और उल्टे हमारी तरफ से होती है तो हम मदद भी कर देते हैं, उनकी फाइनेंशियल मदद भी हम जो है वो कर सकते हैं। और अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जाके हम जो जो है वो वैसे एजुकेशन को बढ़ावा देने वाले जितने भी संस्थान हैं, सामाजिक संस्थान हैं, हम टाइम टू टाइम उनको भी खूब पैसे देते रहते हैं कि भाई आप इस तरह से मदद कर लो, आप उनकी मदद कर लो, हमसे फीस कम जो है वो मत करवाओ। ठीक है, ऑप्शनल सब्जेक्ट यहाँ नहीं पढ़ाए जाते, ठीक है। हाँ चलिए, तो बुला लो, देखें एक लास्ट क्वेश्चन किसी को पूछना हो तो। हम्म तो
सर ये इंटीग्रेटेड कोर्स करने के बाद में फाउंडेशन कोर्स भी करना आवश्यक है या इसी से होता है?
नहीं नहीं नहीं, ये इंटीग्रेटेड कोर्स में पूरा ही पढ़ा दिया जाएगा, उसको उनको वापस से करने की कोई जरूरत जो है वो नहीं रहेगी। ठीक है, वो कंप्लीट है।
Thank you.
हाँ वैसे ही पूछ, एज नहीं हुई है अभी तक इस वैकेंसी के लिए तो फिर इंटीग्रेटेड बैच ठीक रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा जल्दी चलेगा। अगर वैकेंसी आई तो, नहीं आई वैकेंसी तो जो है वो आराम से जो है वो चलेगा, ठीक है। और लास्ट एक वैकेंसी कब तक आ सकती है? मेरो मौत रो वैकेंसी रो, मारवाड़ी में कहावत है, कोई घोषणा नहीं कर सकता। बारिश की, मौत की और वैकेंसी की कोई घोषणा नहीं कर सकता, पहले नहीं बता सकता, ठीक है। हाँ तो जो है और भी कोई क्वेश्चन?
सर जैसा कि आपने बताया था सर कि टेस्ट जो है वो टाइम टू टाइम होते रहेंगे।
हाँ,
तो सर जो टेस्ट जैसे जैसे मतलब कोर्स होता जाएगा वैसे वैसे मेंस के अकॉर्डिंग होंगे या प्री के अकॉर्डिंग होंगे?
एक बार एक मंडे को ऑब्जेक्टिव होता है, दूसरे मंडे को सब्जेक्टिव होता है, लिखने वाला होता है।
सर उसको बाद में उसको एनालिसिस किया जाएगा क्लास में या नहीं किया जाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल एनालिसिस किया जाएगा। हम वैसे थोड़े बचने की कोशिश करते हैं क्योंकि हमारा जो सिलेबस है वो पूरा होता नहीं है। देखो टाइम टू टाइम टॉपर्स जो है वो आते रहते हैं आपको मोटिवेशनल क्लासेस लेने के लिए। जितने टेस्ट होते हैं टेस्ट का जो भी जो है वो एनालिसिस करवाते हैं हम, लेकिन ये दोनों चीजें हम कम करवाते हैं, कम करने की कोशिश करते हैं क्योंकि सिलेबस जो है वो पूरा नहीं होता और सिलेबस हमें समझ नहीं आता। हालाँकि हम 18-20 महीने पढ़ाते हैं, रोजाना 6 घंटे पढ़ाते हैं, अनावश्यक कोई छुट्टी नहीं होती है। होली दिवाली या बड़े त्योहार के अलावा कोई जयंती वगैरह पे, गवर्नमेंट हॉलीडे पे हम छुट्टी नहीं करते हैं, एक संडे की ही छुट्टी होती है। और किसी दिन बीच में छुट्टी करते भी हैं तो उसकी एवज में वापस हम संडे को क्लास लगाने की कोशिश करते हैं कि संडे को क्लास लेके भरपाई करते हैं उसकी। तो इस तरह से बिना छुट्टियाँ किए तीन सौ पैंसठ दिन में से जो होली दिवाली रक्षाबंधन ये कुछ होते हैं जब बच्चे काफी दिन हो जाते हैं और घर जाने के तो पांच सात दिन की जो है वो छुट्टी करते हैं, इसके अलावा कोई छुट्टी नहीं होती। इसके बावजूद रोजाना और छह घंटे रोजाना पढ़ाते हैं, इसके बावजूद अठारह महीने में हमारा सिलेबस पूरा नहीं होता है और वो बीस महीने तक खिंच जाता है। और वो हम शौक से नहीं, हम आपके भले के लिए बीस महीने, इक्कीस महीने, बाईस महीने तक खींचते हैं। और उसमें इसलिए हमें कई बार हम कंजूसी करते हैं कि यार ये थोड़ा ये पेपर इजी था, इसमें डिस्कशन नहीं करवाएँ तो भी चलेगा, ताकि सिलेबस समय पे पूरा हो जाए, एग्जाम तक इनके जो है वो सिलेबस पूरा हो जाए। तो ये लालच रहता है, वरना हमारे पास टॉपर्स खूब हैं इतने सारे। मैंने बताया कि साढ़े छह सौ सिलेक्शन अगर पिछली वैकेंसी में हुए हैं तो पुरानी वैकेंसी के इतने हैं कि हम आपको रोजाना जो है वो एक टॉपर को लाके जो है खड़ा कर सकते हैं, आपको मोटिवेशन दिला सकते हैं। लेकिन थोड़े दिन बाद आप खुद ही लग समझ जाते हो और आप कहते हो कि सर थोड़े कम करवाओ। और क्लास पेपर डिस्कशन जो है उसमें भी इस वजह से अगर हम थोड़ी कंजूसी करते हैं कि भाई अगर ये थोड़ा ज्यादा समय खाएगा तो बाकी अदरवाइज हम डिस्कशन जो टफ पेपर होते हैं जिसमें डिस्कशन की जरूरत होती है उनको हम जो है क्लास में डिस्कस भी करते हैं। हम्म हम्म ऑनलाइन बैच के लिए ऑनलाइन भी आप ले सकते हैं और ऑनलाइन में वही बैच होगा जो यहाँ से, जैसे मैं अभी आ, सेमिनार ले रहा हूँ और सभी लोग ऑनलाइन पे यूट्यूब पे चैनल पे, हमारे यूट्यूब चैनल पे भी लोग जो है इसको देख रहे हैं, फेसबुक पे भी लाइव देख रहे हैं। तो वैसे के वैसे जिस तरह से आप जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मैं जो जवाब दे रहा हूँ, मैं जो आपको कह रहा हूँ, वो चीज पूरी ज्यों की त्यों जा रही है। तो हमारा जो ऑनलाइन है बैच वो भी एज इट इज वैसे ही जाएगा आपका, जो है यहाँ जो क्लास में पढ़ाया जाएगा तो वही लाइव क्लास जो है वो आप घर बैठ के देख सकते हैं। और ऑनलाइन में ये सुविधा है कि फिर आप सुविधा मिलते ही आदमी जो है वो लापरवाह हो जाता है कि भाई बाद में देख लेंगे, सुबह सुबह का बैच है तो कि अब सात बजे कौन तो उठे और कौन देखे और बाद में देख लेंगे, बाद में देख लेंगे, टालता रहता है। तो आप टाल भी सकते हो उसको, आज का कल पे, कल का परसों पे, परसों का तरसों पे, ठीक है, तो वैसे भी कर सकते हो। प्लस जो है जहां यहाँ जो टेस्ट होगा आपके, वो का वो टेस्ट आपका ऑनलाइन भी टेस्ट होगा, ओके। और वहाँ से आपकी जो रिटर्न सब्जेक्टिव टेस्ट जो होगा वो वापस जो है वो आप कॉपी यहाँ भेजेंगे, यहाँ हमारे जो बैठे होते हैं वो कॉपी चेक करके और वापस अपलोड करेंगे आपके उस पर। तो आप वीकली टेस्ट भी वैसे ही देंगे जैसे ऑफलाइन वाले स्टूडेंट्स जो है वो देते हैं। लेकिन ऑनलाइन वालों को मैं सतर्क रहने के लिए कहूंगा कि प्लीज ऑनलाइन एक सुविधा है और सुविधा आदमी को जो ही मिलती है तो आदमी आलसी बन जाता है, लापरवाह बन जाता है और उसका बैकलॉग बहुत बढ़ता जाता है और ऑनलाइन लोग जो है नियमित रूप से अटेंड नहीं करते हैं। हाँ हाँ हाँ, तो वो कर देंगे, कर देंगे बिल्कुल। ये कह रही हैं कि मैं अभी ऑनलाइन ले रही हूँ और मैं छह महीने बाद में जो है वापस ऑफलाइन में जो है वो आऊंगी, तो जो फीस का जो मार्जिन है उसमें थोड़ा एडजस्ट करके रीजनेबल जो भी है कि भाई आपने इतना ऑनलाइन पढ़ा है और अब आप ऑफलाइन है और आप ऑफलाइन पढ़ लेते हैं पहले और बाद में ऑनलाइन जाना चाहते हैं तो ये भी सुविधा है, ठीक है। तो लेकिन हम ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन जो है वो नहीं देते हैं, ये आपके भले के लिए नहीं देते हैं। बीच बीच में हमने स्टूडेंट को बहुत सुविधा दे दी तो कि भाई आप सात दिन दस दिन के लिए अगर आप घर जाते हो, पांच दिन के लिए भी जाते हो, तीन दिन के लिए भी जाते हो, तो आपको जो है वही ऑनलाइन एक्सेस दे देंगे। और जो ये सुविधा दी तो देखा कि आधी क्लास जो है वो खाली हो गई, आधे बच्चे आने लग गए, हर कोई आलसी के घर पे जो थोड़ी नींद आ रही है, आज दो दिन के जाने की इच्छा नहीं है तो ऑनलाइन एक्सेस। और फिर ऑनलाइन हमने हमारा सॉफ्टवेयर सब बता देता है कि जो जो ऑनलाइन एक्सेस लेके गए उनमें से देखा एक ने भी नहीं। आदमी के पास जो होता है ना, पैसे कमाता है आदमी, खर्च करता नहीं है, बस होने चाहिए मेरे पास, वो पैसे होने चाहिए, पैसे होने चाहिए, जोड़ता जाता जोड़ता जाता है। तो ऑनलाइन भी जो क्लासेज है ऐसा लालच है जो होनी चाहिए, वरना देखता कोई नहीं है। तो वो अब जितने बच्चे हैं हमने वो सारा सॉफ्टवेयर बताता है कि इनमें से कोई एक या दो परसेंट स्टूडेंट होते हैं जो कि ये सुविधा का फायदा उठाते हैं, अदरवाइज केवल संचित करते हैं, उसका उपयोग जो है वो नहीं करते हैं। इसलिए हम स्ट्रिक्ट हैं इस मामले में कि आपके एक दो दिन का काम है, आप उस काम को छोड़ो, क्लास ही करो, हम आपको इस तरह की सुविधा नहीं देंगे। इस तरह से आप लापरवाह, क्योंकि हमें पता है अगर आप ज्यादा लापरवाह हुए, आपने पढ़ाई नहीं की, तो कल को आपका रिजल्ट अच्छा नहीं रहेगा, रिजल्ट अच्छा नहीं रहेगा तो आप हमें दोष दोगे और फिर हमारा भी नाम मार्केट में खराब हो जाएगा। इसलिए हमें पता है कि तुम्हें जबरन ही पढ़ाया जा सकता है और इस वजह से जो है तो पर ये फैसिलिटी है कि बीच में आपके काम पड़ जाता है दस दिन पंद्रह दिन का कोई अर्जेंट, जैसे अभी एग्जाम चल रहे थे first year second year final year के, तो जो बच्चे एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं तो हम उनको एक महीने का पंद्रह दिन का ऑनलाइन एक्सेस दे देते हैं। जब तक आप वहां हो ऑनलाइन देख लो, वापस हो आओ, आपको ऑनलाइन जो है वो नहीं मिलेगा। अभी आप ऑफलाइन एडमिशन ले लेते हो, इन फ्यूचर आपको कहीं जॉब लग जाती है या बाहर जाना पड़ता है, ऑफलाइन नहीं कर सकते, तो आप पे हमेशा ऑप्शन रहेगा कि बाद में आप ऑनलाइन जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। अभी जो ऑनलाइन ज्वाइन कर रहे हैं वो बाद में ऑफलाइन ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, टेस्ट देने आ सकते हो। ये कह रहे हैं कि भाई ऑनलाइन स्टूडेंट है और वो ऑफलाइन यहाँ आके टेस्ट देने आ सकते हैं, तो वो देने आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।